राम जिसकी इनकम एक लाख पचास हजार है, भाई आपका मैं क्लियर बताऊं, जो बच्चे ऑफलाइन में बैठे हैं वो चुपचाप सिर्फ सुने इसको तो सही रहेगा। मैंने वैसे आज याद करने के लिए टेस्ट के लिए भी बोला था। ये देखिए राम जो है पांच लाख रुपए का है, सॉरी डेढ़ लाख रुपए की इनकम है, इसका टैक्स लाइबिलिटी कैसे निकालेंगे? अब राम तो सबसे पहली बात एसएससी ही नहीं है। सर क्यों नहीं है एसएससी? क्योंकि इसकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी के बराबर ही नहीं है, तो इसका टैक्सेबल इनकम हमें नहीं निकालना। पहली बात, कई बार क्वेश्चन में आपको लगे कि किसी की इनकम दो लाख आ रही है, तीन लाख आ रही है और क्वेश्चन बोल दे टैक्स लाइबिलिटी निकालो, तो आपको वहां देना पड़ेगा he is not liable to pay tax, ये लाइबल ही नहीं है। ठीक है, एग्जाम्पल लेता जा रहा हूं वन। एग्जाम्पल नंबर टू, मान लेते हैं राम की इनकम चार लाख रुपए है। सर इसकी तो निकलेगी, कैसे निकालेंगे वो भी देखिए। Up to up to two fifty zero. इसके बाद नेक्स्ट, अगर नेक्स्ट देखा जाए ना तो नेक्स्ट टू फिफ्टी होता है, लेकिन टू फिफ्टी लाइक है ही नहीं, तो नेक्स्ट वन फिफ्टी बचेगा। समझना बात को, काफी बच्चे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, समझ में आया डेढ़ लाख कैसे बचा? ढाई लाख का हिसाब हो गया, अब चार लाख की इनकम थी, ढाई का हिसाब बच गया तो डेढ़ लाख बचा। डेढ़ लाख का कितने परसेंट होता है? पांच, तो पांच परसेंट इसका निकालेंगे तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड। टोटल टैक्स कितना हुआ इसका? हालांकि इसे टोटल टैक्स देना चाहिए सेवेंटी फाइव हंड्रेड, लेकिन मैंने बताया लोगों ने मुद्दा बनाया तो गवर्नमेंट ने बोला पांच लाख तक माइनस, तो गवर्नमेंट ने क्या करा इसके बाद लेस कर दिया यहां से, लेस रिबेट। ये आपने याद रखना है, रिबेट। रिबेट कितना है हमारा? 87A, कैपिटल ए है। यहां पे कैपिटल ए और स्मॉल ए का भी बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंस है। बोला गया कि आपको 87A में गवर्नमेंट ने जब लॉ बनाया तो क्या बोला कि 87A में आपको रिबेट मैक्सिमम दिया जाएगा 12,500 रुपए तक। यानी आपका टैक्स लाइबिलिटी कुछ भी बनता हो, अगर आपकी इनकम पांच लाख रुपए या उसके अंदर है तो 12,500 तक आपको डिस्काउंट दिया जाएगा, यानी रिबेट दिया जाएगा, छूट दिया जाएगा। तो यहां पे देखा जाए तो पिछहत्तर सौ चेक क्या करें सर? सर इनकम चार लाख है, लॉ क्या कहता है मैं लिख रहा हूं, 87A क्या कहता है? 87 कहता है if income does not exceed rupees five lakh then rebate, then rebate या देन रिबेट बोल दिया, वैसे डिडक्शन तो नहीं बोला, रिबेट अलाउड अप टू बारह हजार पाँच सौ। सर सेक्शन ने इतनी बातें बोली हुई है, कहता है कि अगर आपकी इनकम एक्सीड नहीं कर रही है पाँच लाख से तो आपको बारह हजार पाँच सौ तक का टैक्स लाइबिलिटी में छूट दिया जाएगा। अब इसकी इनकम कितनी है सर? एक्सीड नहीं कर रहा तो ये रिबेट के लिए एलिजिबल है या नहीं है? कितने रुपए तक? बारह हजार पाँच सौ रुपए तक। लेकिन इसकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी बन रही है पिछहत्तर सौ, तो रिबेट माइनस हो जाएगा कितने? टैक्स लाइबिलिटी कितनी हो गई? इसको सरकार को कोई टैक्स नहीं देना। अब चार परसेंट वाला मुद्दे की बात है, आप इस पे चार परसेंट लगाओगे तो वो तो जीरो ही आना है अल्टीमेटली, ठीक है। चलिए केस नंबर थ्री, मान लीजिए राम की इनकम पाँच लाख रुपए है। कितनी इनकम बताई मैंने राम की? पाँच लाख। तो क्या होगा यहाँ पे सर? सर यहाँ पे होगा अप टू टू फिफ्टी, कितने होंगे? जीरो, जिसे मैं नील लिख रहा हूँ। नेक्स्ट, अब भाई ढाई लाख कट गए तो पाँच में से ढाई तो ढाई तो बच रहा है ना, तो नेक्स्ट टू फिफ्टी कितने रुपए? बारह हजार पांच परसेंट। मैं लगा देता हूं पांच परसेंट, नहीं तो पूछेंगे डायरेक्ट पता नहीं कहां से अमाउंट आ रहा है। एट द रेट फाइव परसेंट के हिसाब से बारह हजार, और तो इसके इनकम नहीं है, पांच लाख बराबर कर दिया हमने इसका। अब आ गया हमारा बारह हजार पांच सौ। क्या इसकी इनकम पांच लाख से एक्सीड है या नहीं है? नहीं है। तो क्या ये रिबेट के लिए एलिजिबल है? बिल्कुल सर। अब लेस कर देंगे एटी सेवन ए रिबेट मैक्सिमम कितना जा सकता है? बारह पांच सौ। इसकी टैक्सेबल इनकम क्या हो गई? जीरो। चलिए सर, समझ में आ रहा है यहां तक? अब ले लेते हैं मिस्टर एक्स, जिसकी इनकम है, मिस्टर एक्स की इनकम छह लाख रुपए। मैं इनकम बता रहा हूं, इनकम पे लाइबिलिटी, इसके अंदर डिडक्शन वगैरह की कोई चर्चा नहीं है, सब कुछ करके मैं दे रहा हूं, सिर्फ आपको टैक्स लाइबिलिटी निकालना सिखा रहा हूं यहाँ पे। इसकी इनकम कितनी है? छह लाख। सर निकालते हैं, क्या कहता है लॉ? अप टू टू फिफ्टी क्या रहेगा हमारा? Nil. Next two fifty what at the rate, at the rate five percent, जो कि निकल के आता है कितने रुपए? बारह हजार पाँच सौ। क्या बचा है कुछ और? एक लाख रुपए बचा है, क्योंकि पाँच का हिसाब किताब हो गया, एक बचा। नेक्स्ट वन लाख, क्या स्लैब रेट आ जाएगा? सीधा बीस परसेंट, यानी बीस हजार। कितने आ गए? बत्तीस हजार। एटी सेवन ए क्या कहता है भाई, तेरी इनकम अगर पाँच लाख रुपए तक है तब तू मुझे अप्लाई कर सकता है, अदरवाइज तेरी हिम्मत नहीं है कि मुझे अप्लाई करे। कौन कहता है? एटी सेवन ए। अब इसकी इनकम कितनी है? क्या एटी सेवन ए अप्लाई हो सकता है? नहीं हो सकता। अब सीधा लगेगा यहाँ पे क्या, प्लस फोर परसेंट, जिसे मैं सेस बोल देता हूँ, हेल्थ एजुकेशन सेस होता है, वैसे मैंने सेस लिख दिया शॉर्ट फॉर्म में। सर फोर परसेंट किसका? बत्तीस हजार पाँच सौ का फोर परसेंट, तेरह सौ रुपए। टैक्स लाइबिलिटी तैंतीस हजार आठ सौ। ठीक है, मैं भी काफी सारे एग्जाम्पल लूँगा, जितने माइंड में डाउट चल रहे हैं, थॉट चल रहे हैं, सब चीज आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत समझ में आ रहा है? और एग्जाम्पल ले चलिए। मिस्टर एक्स इनकम पाँच लाख पाँच हजार। मिस्टर एक्स की इनकम कितनी रखी मैंने? पाँच लाख पाँच हजार। अप टू टू फिफ्टी क्या इनकम होगा? निल। नेक्स्ट, नेक्स्ट टू फिफ्टी क्या इनकम होगा? एट द रेट फाइव परसेंट, जो कि आ जाता है हमारा बारह हजार पाँच सौ। नेक्स्ट कुछ बच रहा है क्या? पाँच हजार बच रहा है। एट द रेट ट्वेंटी परसेंट एक हजार, टोटल आ गया एटी सेवन ए। लगेगा या नहीं लगेगा? कमेंट में भी बताइए, आप भी बताइए मुझे, क्या एटी सेवन ए लगेगा या नहीं लगेगा? क्योंकि एटी सेवन ए क्या कहता है, अगर इनकम रही पाँच लाख रुपए तक, अगर पाँच लाख एक रुपए भी हो गया ना तो एटी सेवन ए नहीं लग सकता यहाँ पे। जो बच्चे लाइव हैं वो भी जवाब दे। जवाब आ गया नो। इसका मतलब सर देख रहे हैं फोर परसेंट क्या लग जाएगा? सेस। ये सही से लिख देते हैं सी ई डबल एस। यानी आप एक चीज, मैं ये सिर्फ इसलिए करके दिखा रहा हूँ, निकाल तो आप भी लेते, यानी सर पांच हजार रुपए अगर इनकम हमारी कम होती, देख रहे हो कितना, ये देखो लॉ थोड़ा समझ में नहीं आया, पांच हजार रुपए इनकम ज्यादा क्या कमा लिए तुमने, तो चौदह हजार रुपए मेरे से वसूल लिए। पहले क्या था, पांच लाख के इनकम पे कितना था, बस पांच, कितने रुपए ज्यादा कमाए, पांच हजार, गवर्नमेंट ने कितने वसूल लिए, चौदह हजार चालीस रुपए। यानी हर व्यक्ति आज के टाइम पे चाहता है यार मेरी इनकम ना पांच लाख तक रुक जाए, उसके लिए वो अलग-अलग क्या करता है, टैक्स के प्लानिंग करता है। हम टैक्स चोरी का भी वर्ड यूज नहीं करेंगे, टैक्स प्लानिंग वर्ड यूज करेंगे कि इधर इन्वेस्टमेंट किया जाए, ये किया जाए। तो एक ये चीज है, एटी सेवन ए आपको लगाना आ गया होगा। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको दूं, एक आठ लाख वाला तो किया था, एक क्वेश्चन मैं आपको और करके दिखा देता हूं। मिस्टर एक्स इनकम तीस लाख, एक क्वेश्चन मैं आपके सामने करना जा रहा हूं फटाफट से, आप भी इसके बाद दूसरा क्वेश्चन दूंगा, आपने करना है। मिस्टर एक्स का इनकम कितना है, तीस लाख, अप टू टू फिफ्टी nil. आगे क्या आएगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट टू फिफ्टी फाइव परसेंट क्या आएगा, बारह हजार पांच सौ। इसके बाद नेक्स्ट कितने, तीस लाख की है, दस का, अभी पांच का हिसाब हुआ है, तो next five lakh at the rate twenty percent यानी एक लाख। इसके बाद बैलेंस कितने बच गए सर, अभी कितने का हिसाब हो गया, दस का बच था, इनकम कितना बचे, कितने, बीस लाख पे कितने परसेंट। अब देखो आपको पता लगेगा कि टैक्स क्या हो गया हमारा, छह लाख बारह हजार पांच सौ। अब इसके बाद भी सरकार को चैन नहीं आया, ओके सात लाख रुपए, सात lakh at the rate four percent cess, तो सात लाख बारह हजार पांच सौ पे फोर परसेंट सेस अट्ठाईस हजार पांच सौ रुपए, इतने में तो अपने बच्चे को पढ़ा लेगा ये। सेवन फोर वन, देखो अगर तीस लाख की इनकम आपकी हो रही है ना, तो तीस लाख के इनकम पे खुश होने की जरूरत नहीं है, आपकी इनकम सिर्फ और सिर्फ साढ़े बाईस लाख रुपए ही मानी जाएगी, क्योंकि ये तो सरकार को ही देना है। यानी आपकी पांच लाख रुपए तक इनकम है ना तो आपको इशू नहीं है। जैसे ही पांच लाख से ज्यादा बढ़ता है ना तो गवर्नमेंट आपके ऊपर बहुत तेजी से आपसे कलेक्शन की तरफ बढ़ जाता है। अगर इसकी इनकम होती ना पचास लाख रुपए, पचास लाख रुपए, तो गवर्नमेंट बोलती इतना ज्यादा कमा रहे हो, पचास लाख पे गवर्नमेंट को दे रहे हैं, फिर भी बोलती दस परसेंट और लाओ, जहां पे लग जाता है सरचार्ज। अगर किसी की इनकम पचास लाख से लेके एक करोड़ रुपए के बीच में होता है तो वहां लग जाता है सरचार्ज। हमारे क्वेश्चन के लिए इररिलेवेंट है, बस मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है ना। अगर एक करोड़ से दो करोड़ होती है तो गवर्नमेंट बोलता है और पंद्रह परसेंट जोड़ के लाओ, ठीक है ना। दो करोड़ से पांच करोड़ होता है तो गवर्नमेंट कहती है अब और थोड़ा सा बढ़ा के दो। यानी गवर्नमेंट का पर्पस पता है क्या है कि आपके पास ज्यादा पैसे ना छोड़ा जाए, गवर्नमेंट के यूज में आ जाए। अब ये बेचारा कितनी मेहनत करके तीस लाख रुपए कमाएगा पूरे साल में, और इसने जो भी कमाया कितने रुपए टैक्स देना होगा, सात लाख इकतालीस हजार रुपए टैक्स देना होगा। अब फिर ये पर्सन आपके पास आएगा और बोलेगा थोड़ी मेरी इनकम कम कर दो और कुछ ऐसे मेरे लिए टैक्स प्लानिंग कर दो जिससे कि हमारा टैक्स लाइबिलिटी कम हो जाए। मैं क्या करूंगा, मान लो मैंने बहुत जगह उसे इन्वेस्टमेंट करवाया, एफडी कर दो, अपने पेरेंट्स के मेडिकल पे डाल दो, किसी हैंडीकैप की मदद कर दो, चैरिटी में डाल दो, इंश्योरेंस ले लो, बहुत जगह कराया। ऐसे कर करके मैंने उसके मान लो पांच लाख रुपए अगर मैंने कम करवा दिए टैक्स प्लानिंग के थ्रू, तो पांच लाख कम कराते ही उसके इनकम पता ही कितनी हो जाएगी। अब पच्चीस लाख के ऊपर टैक्स लाइबिलिटी आपको निकालोगे ना जब आप, तो क्या आएगा? देखो मैंने टैक्स प्लानिंग करा उसका, पच्चीस लाख रुपए की इनकम पे क्या आएगा, अप टू टू फिफ्टी। मैं चीजें बता रहा हूं जो आगे रियल लाइफ में काम आएगी आपकी। नेक्स्ट, अब डायरेक्ट लिखूंगा मैं, कितने आएंगे नेक्स्ट, अब कितने बच गए, पंद्रह लाख, कितना होगा, साढ़े चार लाख। कितने टैक्स हो गए बताना, साढ़े चार, साढ़े पांच, पांच लाख। हमने थोड़ा सा दिमाग लगाया, सेस को छोड़ देते हैं, सेस तो अब बच्चा सा लग रहा होगा, कुछ है ही नहीं, मेन तो इस पे परसेंटेज पे। थोड़ा सा मैंने उसको गाइडेंस किया तो वो सात लाख बारह हजार से उसकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बन गई, पांच लाख बासठ हजार पांच सौ। टोटल अगर टोटलिटी में देखो तो लगभग लगभग डेढ़ लाख का फायदा हो गया। लेकिन अगर आपको टैक्स की नॉलेज नहीं है तो आप चुपचाप जाके इस पे टैक्स दोगे। अगर आपको टैक्स की नॉलेज है तो आप टैक्स इस पे जाके दोगे अपनी प्लानिंग करके। इसलिए सभी व्यक्ति को, डॉक्टर को, इंजीनियर को, IT में जितने काम है उनकी सैलरी बीस बीस, पच्चीस पच्चीस, तीस तीस लाख रुपए। वो हम जैसे कॉमर्स के स्टूडेंट को, हम जैसे कॉमर्स के जो प्रोफेशनल है उनको चूज करते हैं, सर हमारे टैक्स के बारे में बताइए, हम बता देंगे उसको कुछ ऐसी प्लानिंग, उसके कितने इनकम बच गए, बताओ, डेढ़ लाख रुपए इनकम बच गए। अगर मैं हम इतनी छोटी सी पढ़ाई करके उसको एक प्लानिंग बना के हमने बोला हमारी फीस बीस हजार रुपए है, बीस हजार रुपए दीजिएगा तो आपका हम टैक्स बचा देंगे प्लानिंग करके, तो बताओ सामने वाला व्यक्ति बीस हजार मुझे देना अच्छा समझेगा या सरकार को सात लाख बारह हजार पांच सौ टैक्स देना पसंद करेगा? बीस हजार। हमारी जो ये नॉलेज है ये हमने बस थोड़ा सा दिमाग लगाया, वहां इंप्लीमेंट किया, उसके कितने रुपए बचा दिए हमने, डेढ़ लाख रुपए, जिसका हमें रेमुनरेशन कितना मिल गया, बीस हजार रुपए। तो ऐसे बड़े सारे क्लाइंट होते हैं, income tax की मैं बात कर रहा हूं, ये क्या सब्जेक्ट है, ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे। डॉक्टर को पता नहीं है, उसे इंजेक्शन देना आता है, इंजीनियर को पता नहीं है, उसे मकान बनाना आ रहा है, कार बनाना आ रहा है, उसको इतना दिमाग नहीं है, लेकिन आपको पढ़ाया इसलिए जा रहा है कि भैया आप टैक्स इसलिए पढ़िए, आप लोगों के टैक्स की प्लानिंग बताइए, आप लोगों को टैक्स के बारे में कंसल्टेंसी दीजिए। तो आपकी ये जो फीस है ना बीस हजार रुपए, that is consultancy fees. आपने इसको टैक्स चोरी करना नहीं सिखाया, टैक्स का क्या बता दिया, प्लानिंग बता दिया। तो टैक्स प्लानिंग समझाने की आपको फीस मिलती है, ठीक है। तो मैंने यहां पे दिया है, कुछ क्वेश्चंस आपको दूं मैं करने के लिए, चलिए ये पहले नोट करेंगे, पहले यहां तक समझ में आ गया या और भी एग्जांपल लूं, समझ में आ गया? ये किसकी इनकम सीख रहे हैं, इंडिविजुअल की। इंडिविजुअल की में भी नॉर्मल इनकम, इंडिविजुअल में भी बड़े सारे कैटेगरी है, वो भी टैक्स रेट देखेंगे। हाँ जी, फोर परसेंट तो फिक्स है। सरचार्ज सिलेबस में गिवन है, लेकिन एग्जाम में ऐसा कोई इनकम आएगा ही नहीं जो पचास लाख रुपए से ऊपर हो। मैं रेट लिखवाऊंगा, मैं कुछ चीजें अभी बता दूं। देखो सर new रिज्यूम नहीं बताया, नहीं बताया क्योंकि मैं अभी बताऊंगा तो कंफ्यूजन क्रिएट होगी, क्यों बताऊं। लेकिन क्या आप कभी नहीं बताओगे? ऐसा नहीं है, मैं बताऊंगा जरूर। सर सरचार्ज नहीं बताया क्लियरिटी में, अभी नहीं बताया, फालतू में आप सरचार्ज पे और टैक्स रेट पे क्यों टेंशन लोगे? आगे बताऊंगा मैं, जब आप थोड़ा सा बिल्डअप हो जाएगा ना, आपका माइंड डेवलप हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि न्यू सब्जेक्ट है सर ये, थोड़ा सा माइंड डेवलप होगा ना तो मैं बीच बीच में वो चीजें बताता जाऊंगा। सरचार्ज भी बताऊंगा, न्यू रिज्यूम भी बताऊंगा, साथ के साथ कैपिटल गेन का टैक्स रेट भी अलग होता है, एक सौ ग्यारह ए होता है, एक सौ बारह ए होता है, जितने भी आपके टैक्स हैं सारे मैं अलग अलग टाइम आने पे मैं बताता जाऊंगा। कुछ भी चीज एग्जाम से पहले आपका जो बुक है गिरीश आहूजा, उसका एक एक पेज आपको पता होगा कि कहाँ पे क्या सेक्शन है, कुछ भी नहीं छोड़ा होगा। हाँ, जो इंपॉर्टेंट नहीं होगा डेफिनेटली मैं आपको बता दूंगा कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एग्जाम में समझा दूंगा, पढ़ के चले जाना, that's it, ठीक है ना। क्योंकि मैं बताऊं तो मैं काफी टाइम से टैक्स की बुक तो लिख ही रहा हूं, आप देखोगे टेन ईयर वगैरह भी मार्केट में आएगा तो उसमें भी वीडियोस वगैरह मिल जाएगी, तो उसकी चिंता मत करो, बिल्कुल डीयू के अकॉर्डिंग मैं चल रहा हूं या अदर यूनिवर्सिटी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं इसको।
सीए के अकॉर्डिंग नहीं है, सीए का हमारा एक साल पीछे चलता है दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो कोई बच्चा सोचे कि हम इस टैक्स को पढ़ के हम सीए का पेपर देंगे तो बहुत सारे प्रोविजन होंगे जो मुझे पुराने पढ़ाने पड़ेंगे, अमेंडमेंट बाद में होगा। हाँ, आप जो मुझसे पढ़ोगे, जो चीजें बदलाव होगी उसे सेल्फ पढ़ के आप सीए का एग्जाम डेफिनेटली दे सकते हो, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। एक क्वेश्चन आपको दे, दो मिनट में करके दिखाओगे? शॉर्ट्स तो एक मिनट में बना लेते हैं, तो क्वेश्चन दो मिनट में तो होना चाहिए ना। राम की इनकम, सभी से उम्मीद करूंगा करेक्ट आंसर दे। राम की इनकम 45 लाख है, इसकी टैक्स लाइबिलिटी जो ऑफलाइन बच्चे बैठे हैं वो भी, जो लाइव क्लास के अंदर बैठे हैं वो भी बताएं इसकी टैक्स लाइबिलिटी क्या आएगी। यस, पांच लाख एक पे भी बारह हजार पांच सौ माइनस नहीं करने दिया जाएगा, बिल्कुल सही है। हाँ, अगर वो बोल रहे हैं कि पांच हजार डोनेट कर दे तो बच सकता है। चलिए टू बी कंटिन्यू देखते हैं, हम टैक्स निकालना सीखते हैं। अब <laughs> बीजेपी की गवर्नमेंट को लगभग लगभग आठ साल हो चुके हैं और आठ साल में फाइनेंस मिनिस्टर तीन बदल चुके हैं। सबसे पहले अरुण जेटली थे, फिर कुछ दिनों के लिए एक और फाइनेंस मिनिस्टर आए थे पीयूष गोयल के नाम से, कुछ दिनों के लिए, उसके बाद फिर निर्मला सीतारमन। हर इंसान का अपना नज़रिया होता है टैक्स को प्लानिंग करवाने का या टैक्स को लोगों को बताने का। जैसा निर्मला सीतारमन ने दो टैक्स रेट निकाल दिए, ओल्ड रिजीम और new रिजीम। हम अभी कौन सा रिजीम कर रहे हैं? ओल्ड वाला, ठीक है ना। बीच में ढाई लाख रुपए, पता है ये कब से चल रहा है, ढाई लाख रुपए तक नील। टू थाउजेंड मान के चलो पहले दो था, फिर इसको ढाई किया गया। मेरे हिसाब से जहां तक मुझे याद है दो हज़ार नौ, नौ या दस के आसपास, यानी बाईस साल से पन-, मतलब के, अ, दो हज़ार नौ, दस, बारह, तेरह साल से और ऑलमोस्ट दस साल से यही चल रहा है, ढाई लाख रुपए तक जीरो और इससे ये, ये, ये बात सही है।
कि आठ साल पहले ढाई लाख कमाना बहुत बड़ी बात था, लेकिन आज के टाइम पे ढाई लाख रुपए कमाना साल का बड़ी बात नहीं रह गई है, क्योंकि सैलरी भी दस साल पहले सैलरी कम हुआ करता था लोगों का, आज लोगों की सैलरी ज़्यादा है। हर बार सैलरी वाले पर्सन जो सैलरी करते हैं, जो जॉब करते हैं, उनका यही सरकार से उम्मीद होता है कि हमें टैक्स में रिलीफ दी जाए, हमें टैक्स में छूट दिया जाए। अब गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे क्या दिमाग लगाया, बोला चलो ढाई लाख रुपए तक नील है, पहले ये दस परसेंट हुआ करता था, तो गवर्नमेंट देखो हर बार चेंज किया, सबसे पहले ये दस हुआ करता था, समझना बैकग्राउंड कैसे कैसे हुआ, पहले ये दस हुआ करता था, लोगों ने बहुत शोर जोर शोर से अपोजिशन पार्टी ने मुद्दा बनाया, टैक्स रेट में कुछ भी नहीं दिया। जैसे ही गवर्नमेंट टैक्स देता है ना तो अपोजिशन पार्टी का देखना, जो बजट लेके आएंगे ना, इस बजट में तो कुछ है ही नहीं, गरीबों के लिए कुछ ही नहीं है, अमीर अमीर को बांट दिया गया है सब कुछ, गरीबों के लिए कुछ दिया ही नहीं है। तो गरीब का मतलब क्या है, सैलरीड पर्सन, ठीक है, किसानों के लिए कुछ नहीं है, बकवास बजट है ये। क्योंकि अपोजिशन क्या करते हैं, अपोजिशन ना हो तो आपको बेहतर मान के चलते हैं कि अच्छा पॉलिटिक्स पॉलिटिक देखने को भी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि दूसरा उसकी कमियां निकालता है तो वो सुधारता है। तो भाई फिर एक बार बजट दिया, कोई टैक्स रेट में चेंज नहीं है, लोगों ने मुद्दा बनाया, तो फिर अगले बजट में उन्होंने क्या करा, अब दस नहीं करेंगे, सिर्फ इसको कितना कर दिया उसने, पांच, दस से कितना करा, पांच, ठीक है। लेकिन फिर धीरे धीरे बोल, बहुत दिनों तक यही चलता रहा, यही आता रहा, फिर लोग बात कह रहे हैं अब कोई चेंज नहीं, कुछ नहीं कर रहे हैं, बेकार बजट है, एक सैलरीड पर्सन के लिए कहां से करेगा, कैसे करेगा। फिर गवर्नमेंट ने क्या करा, एक अपना दिमाग लगाया, और दिमाग लगाया जो वही दिमाग क्या लगाया था वो सीखेंगे। गवर्नमेंट ने बोला पांच लाख रुपए तक टैक्स होगा अब जीरो, कोई भी व्यक्ति हो पांच लाख रुपए तक होगा टैक्स जीरो। लेकिन अगर किसी की इनकम पांच लाख एक रुपया हो जाता है तो फिर वो ढाई से पांच तक भी टैक्स देगा। यानी कहने का मतलब है सर, सिंपल सा, उसने गवर्नमेंट ने क्या रूल निकाला, देखो गवर्नमेंट अपना तो सोच ही रही थी बस मुझे एक बजट में बोलना है, उसने बोला अब पांच लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर पांच लाख एक रुपए भी होता है ना आपका, पांच लाख एक रुपए भी अगर हो जाए तो आपको इसी कैटेगरी के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा। रूल ये निकाला। अब ये समझ लो कुछ लोगों को बेनिफिट मिला है, आपकी इनकम तीन लाख है ओके, आपकी इनकम चार लाख है ओके, आपकी इनकम साढ़े चार लाख है तब भी आप खुश हो, लेकिन जैसे ही आपकी इनकम कितनी हो जाएगी, पाँच लाख से जैसे ही ऊपर जाएगा तो कम से कम मिनिमम टू मिनिमम आपको पाँच परसेंट का तो टैक्स देना ही पड़ेगा और उससे ऊपर पे हम सारी कैलकुलेशन आराम से सीखेंगे। सबसे पहले हमें यह समझना है कि लोगों की इनकम को निकाला कैसे जाता है। हम पहले वो सीखेंगे कि कैसे लोगों की इनकम को निकाला जाता है, फिर एक इनकम को लेके और डिफरेंट डिफरेंट इनकम को लेके हम सारे स्लैब रेट को यूज करना भी सीख लेंगे आज, ठीक है ना। तो सबसे पहले इनकम अगर किसी का निकालने को बोला जाए ना तो हम सीखते हैं क्या इनकम कैसे निकाला जाए सर। अगर किसी का भी इनकम निकाला जाता है ना तो इनकम आपका फॉर्मेट देखिए ये रहेगा। वैसे अभी जरूरत है नहीं फॉर्मेट का, लेकिन फिर भी हम फॉर्मेट लेके चलेंगे ताकि आगे तो फॉलो करना ही है ना। ये फॉर्मेट रहने वाला है हमारा, और फॉर्मेट बेसिकली ऐसा कोई फिक्स नहीं है, ये आपके थोड़े आसानी हो जाए काम इसलिए पर्टी रुपीस पर्टिकुलर। और यहां पे आप ध्यान दीजिएगा, हो सकता है, हो सकता है मिस्टर एक्स, हो सकता है मिस्टर एक्स एक व्यक्ति है, उसका टैक्स निकालने को बोला जाए तो टैक्स क्या निकालना है, टोटल टैक्स। यहां पे टोटल को निकालने को कंप्यूटेशन बोलेंगे, कंप्यूटेशन ऑफ मिस्टर एक्स। हम इस किसके टैक्स निकाल रहे हैं, कंप्यूटेशन टोटलिंग किसका कर रहे हैं हम, मिस्टर एक्स। तो कुछ कुछ वर्ड्स हैं जो कॉमन है सारी चीजें, बट मैं फिर भी बता रहा हूं। अब ऐसे नहीं बोलेंगे total tax of mister X, यहाँ पे एक अच्छा सा वर्ड इस्तेमाल किया जाता है लॉ में, कंप्यूटेशन, ठीक है ना, कंप्यूटेशन ऑफ मिस्टर एक्स। और इसके ब्रैकेट में लिख देंगे हम फॉर, हमेशा टैक्स निकाला जाता है, ए वाई लिख रहा हूं मैं, A Y stand for assessment year. जैसे फॉर एग्जांपल असेसमेंट ईयर मैंने ले लिया दो हज़ार तेईस और चौबीस ले लिया, फॉर एग्जांपल ले रहा हूं, बाईस तेईस का रहेगा हमारा, तेईस चौबीस ले लिया। सबसे पहले किसी का भी निकालोगे तो ऊपर ये लिखना है। बेसिक सी चीजें हैं, सिंपल सी चीजें हैं, लेकिन बड़ी काम की चीज है। बच्चे पूरा तो सीख लेते हैं लेकिन फॉर्मेटिंग भूल जाते हैं, एग्जाम में मार्क्स कट जाता है उसकी वजह से। अब सैलरी के पांच सोर्स थे। सबसे पहला सोर्स हमारा जो यहां पे रहेगा, point number one, income under the head ऑफ सैलरी। सबसे पहले सैलरी का होगा। मैं एक छोटा सा एग्जांपल भी लेते जा रहा हूं। मान लेते हैं सैलरी की इनकम पांच लाख है, ठीक है ना। लेकिन सर सैलरी की इनकम पांच लाख कैसे हुई, ये आपको चैप्टर है पूरा सीखना पड़ेगा। अब मैं आपको छोटा सा एग्जांपल सैलरी का वर्किंग नोट दिखाऊं। सैलरी इनकम जो निकाला जाएगा ना, कैसे निकालेंगे सैलरी इनकम? जैसे निकलेगा सबसे पहले सैलरी, मान लो पांच लाख पचास हजार है, इसमें से माइनस हो जाता है deduction under section sixteen sub section one A, पचास हजार रुपए का डिडक्शन हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा टैक्सेबल सैलरी जो कि है पांच लाख। सर हमें कैसे पता चलेगा ये डिडक्शन क्या है, माइनस कैसे करेंगे नहीं करेंगे? यही तो सैलरी के चैप्टर में पूरा सिखाएंगे। जब सारा कुछ माइनस प्लस कर लेते हैं तब जाके यहाँ पे आता है एक सैलरी इनकम, ठीक है। इसके बाद नंबर दो चेक करेंगे क्या आप कहीं और से भी इनकम कमा रहे हैं। जैसे income under the head house property, house property में बताया था, याद होगा, रेंटल इनकम मान लेते हैं दो लाख। उसके बाद क्या आप कहीं से और इनकम कमा रहे हो, यानी हर व्यक्ति अपने पांचों हेड, जो पांच करे थे हमने, पांच कौन से, जो पांचों हेड बताए थे, उस पांचों हेड को पहले ऑब्जर्व करेगा कहां कहां से इनकम है, पहले वो लिखेंगे। जैसे मैंने बोला इनकम फ्रॉम, और फ्रॉम नहीं लिखना, फ्रॉम लिख सकते हैं, वैसे मैं लिख रहा हूं इनकम अंडर द हेड। अब मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं P G B P, P G B P. Sir ये शॉर्ट फॉर्म क्या है? बिजनेस इनकम है। Profession, profit gain, business and profession, इसका फुल फॉर्म होता है। तो आप सिंपल सा इतना दिमाग में क्यों जोर डालना, बिजनेस की इनकम अलग हो गया ना, वो सिंपल बिजनेस का इनकम। अब सर चौथा भी कोई इनकम हो सकता है, हो सकता है व्यक्ति का क्या हो सकता है, मान लेते हैं ये इनकम इसका था एक लाख रुपए का लॉस था इसका, इसमें तो प्रॉफिट नहीं कमाया उसने, एक लाख का लॉस करके बैठ गया बिजनेस में। अगला है income under the head capital gain. Sir ये क्या होता है कैपिटल गेन? मान लेते हैं इसमें इसका कोई रोल ही नहीं था, इसने कोई ना तो खरीदा एसेट्स ना तो बेचा, निल। अब बात करते हैं पांचवा income, income under the head other source. Other source अगर कोई व्यक्ति बोलता है ना मेरा नहीं है, किसी ना किसी का तो होता ही, कहीं ना कहीं तो ब्याज का तो होता ही है। मान लेते हैं कि तीन लाख रुपए ये था अदर सोर्स में। अदर सोर्स में हो सकता है इसकी लॉटरी लगी हो, हो सकता है इसका ब्याज का इनकम हो, हो सकता है इसका डिविडेंड का इनकम हो, बहुत सारे इनकम होते हैं, वो सारी हम लिस्ट देखेंगे। जैसे ही यहाँ तक पहुँचते हैं ना, इसके बाद हम निकालते हैं ग्रॉस टोटल इनकम, जिसको मैं आज के बाद कई बार जीटीआई भी बोल दूँगा, शॉर्ट फॉर्म है ग्रॉस टोटल इनकम। हम ये निकाल लेते हैं ग्रॉस टोटल इनकम सर कितना होगा। देखो इसका ग्रॉस टोटल का मतलब अभी इस पर टैक्स नहीं देना, अभी कुछ बातें और हैं उसको माइनस प्लस करने के बाद टैक्स देना होगा। तो सर जीटीआई क्या आएगा, पांच लाख, दो लाख, सात लाख और तीन दस लाख, लेकिन एक लाख लॉस है तो उसको माइनस करना अलाउड है, एक लाख लॉस है तो माइनस करना अलाउड है। तो पांच दो सात, एक लाख गए छह और तीन कितने लाख आ गए, नौ लाख। यानी यहाँ से एक पॉइंट और हमें समझ में आया सर कि लॉस अगर होता है कहीं से तो हम उसे माइनस कर सकते हैं उस इनकम से। इसके ऊपर भी एक चैप्टर पूरा बना हुआ है, setup and carry forward, जो कि हम सीखेंगे अलग से। मैं हर बार बातें बताता जा रहा हूं, अगर मैं बोल रहा हूं किसी बात के बारे में, पॉइंट के बारे में, इसके लिए चैप्टर है तो मैं समझ सकते हो यहाँ पे सिर्फ मैं हिंट दे रहा हूं, जब चैप्टर स्टार्ट होगा तो बड़े डिटेल में टॉपिक हो जाएगा सारी चीजें, ठीक है ना सर। इसके बाद क्या है हमारा, इसके बाद क्या होगा, gross total income. Gross total income के बाद आगे ना, जैसे ये राम है, हम राम से बोलते हैं कि भाई तूने इनकम कितना कमा लिया, राम से बोला, इसने बोला कि तूने इनकम कमा लिया नौ लाख रुपए, अब इसके ऊपर टैक्स दे। राम बोलेगा सर मैं देश का नागरिक हूं, मैं देश में रह रहा हूं, आपने जितना पैसा कमाया मैं पूरा टैक्स दे दूँगा। और गवर्नमेंट ने अगर राम से बोला कि ठीक है तू एक काम कर, इसमें से तू तीन लाख या इसमें से तू एक लाख रुपए की एफडी करा दे तो तेरी इनकम मैं कर दूँगा आठ लाख, तेरी इनकम क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जो कि क्या रहेगा आठ लाख। समझ रहे हो बात? तो राम क्या करेगा, झट से एफडी करवा देगा, पैसे तेरे पास ही रहेंगे। एफडी करवा के ये नहीं मेरे नाम पे एफडी करवाना है, एफडी किसके नाम पे करवाना है, तुझे अपने नाम पे ही करवाना है। तो तेरी इनकम कर देंगे आठ लाख। अब मैंने बताया था जिसकी पांच लाख रुपए तक इनकम है उसको टैक्स देना है नहीं देना, नहीं देना। तो अब ये क्या चाहेगा कि मेरी इनकम कितनी हो जाए, पांच हो जाए, जिससे कि मैं पूरा बच जाऊँ। फिर गवर्नमेंट कहेगा तू मेडिकल वगैरह करवाता है, अपने माता पिता का ध्यान रख, इलाज करवा, तो मैं तुम्हें और माइनस करने का परमिशन दूँगा। इसने बोला करवाया, बोला चलो ठीक है पचास हजार और माइनस करो।
उसके बाद फिर ये अभी भी ये नहीं आया वहाँ तक। फिर गवर्नमेंट ने इससे बोला कि अच्छा तुम एक काम करो, आपने क्या किसी डिसेबल पर्सन का जो कि हैंडीकैप है उसकी मदद की है, तो फिर हम और माइनस करने के लिए देंगे। अगर बोलता है कि हाँ जी पचास हजार माइनस किया, मैं एग्जाम्पल लेता जा रहा हूं करता जा रहा हूं, तो करेगा। उसके बाद बोलेंगे अच्छा तुमने किसी को चंदा वगैरह दिया है, डोनेशन वगैरह दिया है जो कि रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट के अंडर, ये बोलता है हाँ मैंने डोनेशन दिया है, तो बोला और माइनस करने देंगे। अच्छा तुम बताओ पॉलिटिकल पार्टी को कोई चंदा दे रहे हो, इसने बोला हाँ दे रहा हूं, तो और माइनस करने देंगे। मतलब इसके इनकम के बाद इसे छूट दी जाती है कि आप कहीं जो पॉइंट्स हम बता रहे हैं अगर यहां आपने पैसे लगाए हैं तो हम आपकी इनकम को 9 लाख ना मान के उसमें से वो चीजें माइनस करना हम क्या कर देंगे, अलाउड, जिसको बोला जाता है डिडक्शन। यानी सर इस पे टैक्स नहीं देना, इसके बाद हमें डिडक्शन भी लगाना है, लेस कर देंगे हम डिडक्शन। और डिडक्शन हमारा गिवन है 80C से लेके 80U तक सेक्शन है हमारे, 80C से लेके 80U, जिसमें से मैंने बोला था एफडी करवा लो तो ये आता है 80C के अंदर। मान लेते हैं एफडी करवाया था 80C के अंदर, इसने 1 लाख का डिडक्शन ले लिया। अब इसका इनकम कितने निकल के आया सर? अब इनका, इसका जो भी इनकम निकल के आया वो होगा इसका टैक्सेबल इनकम। सर कितने रुपए का टैक्सेबल इनकम? अब इसे 8 लाख पे टैक्स देना होगा। तो इस तरीके से किसी व्यक्ति का पूरा हमें टैक्स, टैक्सेबल इनकम है। अब इसके ऊपर टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा वो अभी हम देखेंगे, ठीक है ना। टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा, क्योंकि अभी हमने स्लैब रेट भी देख रखा है, आप सबने नोटबुक में नोट किया है, तो रखना, मैं यहीं पे इसका टैक्स का ये सारी चीजें मैं बता दूँगा। थर्ड पॉइंट कौन सा है? ये पीजीबीबी, इसका बिजनेस था, इसने एक दुकान खोली और उस दुकान के अंदर इसको लग गया नुकसान, और नुकसान होते ही, लॉस होते ही उसने सारे इनकम में से एडजस्ट कर दिया, ठीक है ना। जरूरी थोड़ी है बिजनेस में हमेशा फायदा कमाया जाए। और एक ही व्यक्ति है राम, ये क्या एक व्यक्ति बहुत सारे बिजनेस नहीं कर सकता? कर सकता है ये, ठीक है। पहले यहाँ तक बताइए आपको, किसी भी व्यक्ति का मैं फटाफट से क्विकली एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। किसी भी व्यक्ति का इनकम निकालने का एक तरीका, क्योंकि मैं व्यक्ति व्यक्ति पर्सन इसलिए बात कर रहा हूँ, इंडिविजुअल का ही सिलेबस में है हमारे। किसी भी इंडिविजुअल का सबसे पहले हम उसके इनकम को चेक करेंगे कि भैया तुम कहाँ कहाँ से पैसा कमा रहे हो। सबसे पहला पार्ट होता है क्या हम सैलरी से कमा रहे हैं, चेक करेंगे, अगर कमा रहे हैं तो लिख लेंगे। और सैलरी में क्या क्या रूल एंड रेगुलेशन लगेगा वो कहाँ पढ़ने वाले हैं हम, सैलरी चैप्टर में। उसके बाद चेक करेंगे भैया क्या तुम कहीं रेंट वगैरह तो नहीं आता, अगर आता है तो ठीक, नहीं आता तो जीरो। उसके बाद चेक करेंगे तुम बिजनेस वगैरह तो नहीं कर रहे, अगर बिजनेस कर रहे हो तो दिखा दो प्रॉफिट या लॉस, अगर नहीं कर रहे तो जीरो। फिर कैपिटल गेन, फिर अदर सोर्स, इन सभी को जोड़ दिया जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा, ग्रॉस टोटल इनकम। इसके बाद सरकार ने जहां जहां पैसे खर्चने को बोला गया, अगर आपने उस जगह पे पैसे खर्च किए हैं तो आपको यहां से माइनस करने के लिए दिया जाएगा, जिसको बोला जाता है डिडक्शन, जिसको किस नाम से जाना जाता है? डिडक्शन। ये हमारा 80C से लेके 80U तक चैप्टर 6 का डिडक्शन होता है। जब ये भी पूरा एक चैप्टर है, इसमें से एक आपका क्वेश्चन पक्का आएगा आपके एग्जाम में। अगर आप बोलोगे ना सर आप पेपर में क्या आएगा, थोड़ा मैं टॉपिक से थोड़ा सा अलग हट रहा हूँ, इसमें से 15 नंबर का क्वेश्चन कोई नहीं रोक सकता दुनिया की ताकत आने से, 15 का फिक्स आएगा ही आएगा। इसमें से आपका हाउस प्रॉपर्टी में से 10 का क्वेश्चन आएगा। इसके अंदर से, हाँ चैप्टर है सर ये पूरा, अगर आपने ये 5 चीजें कर ली ना, income tax खत्म। इन पीजीबीपी से कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा? 6 से 15 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। Under the head of capital gain से कितने का आएगा? 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अदर सोर्स से कितने का आएगा? 6 नंबर का क्वेश्चन आएगा। सर डिडक्शन में से भी आएगा? यस, इसमें से भी चैप्टर में से क्वेश्चन आएगा 6 नंबर का। यानी ये अपने आप में क्या है, एक चैप्टर है। तो सर यहां से जैसे डिडक्शन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? टैक्सेबल इनकम। गवर्नमेंट बोलता है आपकी टैक्सेबल इनकम 8 लाख है, चलिए आ जाइए आपका टैक्स निकालते हैं। पहले तो आपकी उम्र बता दें कितनी है। इसने बोला कि मेरी उम्र जो है, एज जो इसकी है वो है, मान लेते हैं कि 35 ईयर। अब 35 ईयर है तो इस पे स्लैब रेट कौन सा लगा देंगे हम? 1, पहले वाला स्लैब रेट 1 के हिसाब से बोलेंगे भाई अप टू, अप टू 250, आप चेक करिएगा आपने लिखा है तो अप टू 250 आपसे लेंगे 0, कोई टैक्स नहीं। लेकिन आपने जो नेक्स्ट 250 कमाए हैं, नेक्स्ट 250, इस पे आपका एट द रेट कितने परसेंट लगेगा? यानी सीधा बोले तो 12,500। कुछ बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं, सर आपने तो 2.5 लाख से 5 लाख बोला था, यहाँ पे आप नेक्स्ट 250 लिख रहे हो, तो बात तो वही है ना, 2.5 लाख से 5 लाख की जगह पर रखें या फिर नेक्स्ट 250 बोले, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट 5 लाख, इसके बाद तो 5 से 10 का स्लैब चलता है तो नेक्स्ट 5 लाख, लेकिन इस बेचारे की इनकम ही 8 लाख है तो हम क्या बोलेंगे, नेक्स्ट 5 लाख नहीं बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, नेक्स्ट 3 लाख, इस पे कितने परसेंट लगेगा? 20%, मतलब 60,000 रुपए, ठीक है। अब 60,000 पे इसका आ जाएगा टोटल 72,500। ध्यान से देखिएगा टोटल क्या आ गया हमारा, 72,500। इसे टैक्स देना है टोटल 72,500 रुपए। अब 72,500 रुपए जो आपके टैक्स हैं, अभी ये पूरा टैक्स नहीं है, इसके अलावा हमने आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स दिए हैं, एक्स्ट्रा सर्विसेज दिए हैं। ये तो उसके लिए है, रोड ये उसके लिए है जो कि कॉमन आपको मिल रहा था, लेकिन आप सभी ने, मैंने वचन दिया था अपने मैनिफेस्टो में, मैंने बोला था मैं ये करके दिखाऊंगा, लेकिन मैं अपने घर से कहां से नोट छापने की मशीन तो मेरे पास भी नहीं है, मैं आपसे ही लूंगा। तो इसके अंदर गवर्नमेंट आपसे लेता है बच्चों को पढ़ाने के अलग से और चार्ज, इसके अंदर लेता है क्लीन गंगा के नाम से और चार्ज। इसके अंदर आपसे लिया जाता है हेल्थ एजुकेशन के लिए चार्ज, मतलब जो कि आपने देखा होगा कि आप पीएम योजना के अंदर पाँच लाख रुपए तक का आपका फ्री ट्रीटमेंट कराया जाता है। मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट उसका कोई पॉलिसी का नाम है, आयुष्मान योजना में। अब वो अलग बात है, हो ना हो, लेकिन ये चीजें हैं तो अब पाँच लाख तक तो उसके लिए लेंगे। उसके बाद अभी कोरोना आ जाता, वो तो ज्यादा दिन नहीं चला, नहीं तो कोरोना भी लगा देते हैं, एक परसेंट हम उसके वैक्सीन के लिए ले रहे हैं, ठीक है। अल्टीमेटली मैं बात करूं ना तो यहां पे और वो ऐड करते हैं फोर परसेंट, फोर परसेंट में सारा है, आपको बाइफिकेट करने की कोई आवश्यकता नहीं है कि वन वन परसेंट, मैंने बता दिया ये वन वन परसेंट कैसे बना है, चार चीजों को मिला के। प्राइमरी, प्राइमरी बच्चों को पढ़ा है, पहले पांचवी तक के बच्चों को पढ़ा है, एक परसेंट लिया, फिर उसके बाद बारहवीं तक के बच्चों को पढ़ा है, एक परसेंट और ऐड कर दिया क्लीन गंगा के नाम पे एक और, और हेल्थ के लिए एक और, इस तरीके से चार बना दिया टोटल। सर ये चार परसेंट किस पे निकलेगा? चार परसेंट इस पे निकाला जाएगा। चार परसेंट जो निकाला जाएगा ना, अभी जिन बच्चों का, कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है कमेंट में, मैं एक बार टॉपिक करके जरूर आप लोगों के डाउट पूछूंगा। तो बहत्तर हजार पांच सौ आया, देखिए इसका चार परसेंट, यानी सर चार परसेंट की कैलकुलेशन बता रहा हूं मैं यहां पे, ध्यान से सुनिएगा। बहत्तर हजार पांच सौ का चार परसेंट निकालेंगे तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड क्या आ गया, ट्वेंटी, अब इसमें प्लस कर देंगे तो यह आएगा सेवेंटी फाइव फोर हंड्रेड, यानी इसकी नौ लाख रुपए की इनकम पे पिछहत्तर हजार चार सौ रुपए का, इसको बोलते हैं टैक्स लाइबिलिटी, इसको बोला जाता है टैक्सेबल इनकम। दोनों में फर्क है सर, एग्जाम में अगर पूछ लिया टैक्सेबल इनकम निकालो, कोई बच्चा है जो ये निकाल के आ गया बोला टैक्सेबल इनकम, टैक्स निकाल के दिखा रहे हैं, तो उसका मतलब नहीं बनता, उसका टाइम खराब करके आया है। जब तक क्वेश्चन में टैक्स लाइबिलिटी ना पूछा जाए तो ये रेट वेट नहीं लगाना है आपको, ठीक है। अब दो छोटी छोटी बातें और भी हैं, आप ध्यान दीजिएगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि ये इनकम बड़ा अटपटा आ जाता है। अटपटा का मतलब जैसे कि आ गया ये four six seven eight two three ऐसा आ गया, तो सरकार बोलती है दो चार रुपए का हम ख्याल नहीं रखेंगे, आप इसे राउंड ऑफ करके दीजिए। राउंड ऑफ का मतलब समझते हो कि एक जीरो वाली डिजिट बनाइए आप इसको। तो जैसे इसका इनकम आ जाता है, मान लेते हैं यहां तो आठ लाख पहले से जीरो में है, अगर इसका इनकम आता है चार लाख सड़सठ हजार आठ सौ तेईस, तो गवर्नमेंट बोलती है आप तीन रुपए अपने पास रखिए। इनकम ये है चार six seven eight two zero, इस पे आप टैक्स निकालना है। अगर ये लिखता है यहाँ पे चार छह सात आठ टू सेवन, तो बोलता कि तीन रुपए अब आप मत रखिए, हाँ जी, अब अपर केस में जाएगा, यानी आपको याद होगा दशमलव पॉइंट के पॉइंट फाइव के ऊपर आगे जाना है, पॉइंट फाइव के नीचे जाना है, लेकिन वहाँ एक रुपए की बात होती थी, यहाँ पे दस के मल्टीपल में राउंड फिगर होगा। ये बातें सर सरकार ने बताया हुआ है किसमें, 288 ए सेक्शन है हमारा 288 ए, इसके अंदर इसका प्रोविजन किया हुआ है। तो जितने भी टैक्स होंगे ना आपको लास्ट में राउंड फिगर करना होगा, इसको तो नहीं करने की आवश्यकता है, क्यों सर, ऑलरेडी राउंड फिगर में है। ऐसे ही हमारा टैक्स लाइबिलिटी भी तो अटपटा अमाउंट आ सकता है ना, तो अगेन उसको टेन में करना है। तो अगर इसको राउंड ऑफ करना हुआ, अगर इसको राउंड ऑफ करना हुआ तो ये सेक्शन याद रखना है आपको थोड़ा सा, इसको राउंड ऑफ करना होगा, ये आएगा 288 बी, पहले ए आएगा फिर बी आएगा, याद रखना है 288। सेक्शन 288 कहता है कि अपने टैक्सेबल इनकम को राउंड ऑफ कर दो किसमें, मल्टीपल ऑफ टेन में। 288 बी क्या कहता है, अपने टैक्स लाइबिलिटी को राउंड ऑफ कर दो मल्टीपल टेन में, बस दैट्स इट। तो इस तरीके से कुछ हम क्या करते हैं, अपना किसी का टैक्सेबल इनकम निकाला जाता है। कौन सा वर्किंग नोट, ये वर्किंग नोट नहीं है, स्लैब रेट है जो हमने लास्ट क्लास में किया था। कौन सा, ये एक बार दोबारा दिखा देते हैं पहले मैं पह, हाँ हाँ अभी भी नहीं लगा, ये नेक्स्ट ढाई लाख है। इसको चलो दोबारा एक दूसरे तरीके से समझा देते हैं, काफी बच्चों का इसमें कंफ्यूजन है। आठ लाख की इनकम मैं पीछे ले जाऊँ, पीछे ले जाता हूँ आठ लाख की इनकम। चलिए आप जैसे जानना चाहते हो समझना चाहते हो वैसे ही मैं बता देता हूँ। आठ लाख रुपए की इनकम है, मैंने बोला ढाई लाख के इनकम पे टैक्स लगेगा जीरो। मैंने बोला ढाई लाख से, यही सुनना चाहते हो ना, पाँच लाख तक कितना लगेगा, पाँच परसेंट, तो इसके बीच में कितने रुपए निकल के आते हैं, ढाई लाख ही तो निकल के आते हैं। तो ढाई लाख पे पाँच परसेंट लगाओगे ना सीधा, तो कितने आएँगे, बारह हजार। फिर मैंने बोला पाँच लाख से दस लाख, लेकिन हमारे पास तो आठ लाख ही है तो आठ ही लाख निकालेंगे। इसके बीच में कितने अमाउंट निकल के आएँगे, उसी पे तो लगाना है हमें, कितने आएँगे, तो तीन लाख पे कितना लगाना है हमें, बीस परसेंट, तो ये आ गया साठ हजार। तो देखो रिजल्ट तो हमारा वही आया बहत्तर हजार पाँच सौ, जो कि आप पीछे देख रहे थे। समझ में आ गई बात। अब किसी बच्चे को, हाँ हाँ बिल्कुल डिफरेंस के बीच में जो कैलकुलेशन आप भी कंफ्यूजन था अब क्लियर हो गया। अब जिस बच्चे का जो भी डाउट है डाउट पूछे, जो बच्चे लाइव में, इसके बाद हम आपसे भी क्वेश्चन पूछेंगे, किसी का टैक्स निकालना बताना है आपको।
बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिंपल टॉपिक है और जानना जरूरी है। सर एक टॉपिक कोविड के ड्यूरेशन में इंट्रोड्यूस हुआ। पहले मैं सिंपल सी बात कहना चाहता हूं, पॉइंट देखते हैं। टैक्स का रेट, बाकी बेसिक वाले में मैंने टैक्स का रेट बताया था, फिर से मैं एक बार लिखना चाहता हूं यहां पे आपके लिए। सर टैक्स का रेट क्या है हमारे, जो हम टैक्स निकालते हैं तो हम, मैं बहुत साधारण शब्दों का ज़्यादा इस्तेमाल करूंगा, टैक्स रेट, और लॉ के लैंग्वेज में इसको स्लैब रेट भी बोलते हैं, ठीक है ना। यानी कितनी कमाई पे क्या टैक्स दोगे। तो गवर्नमेंट ने कहा सर आप अप टू 250, दो लाख पचास हजार जब आपकी कमाई रहेगी ना तो आप उस पर टैक्स मत दीजिएगा। फिर गवर्नमेंट ने कहा अगर दो लाख पचास हजार एक रुपया हो और से पांच लाख रुपए तक आपकी इनकम हो तो आप पांच प्रतिशत टैक्स दीजिएगा। फिर कहा पांच लाख एक रुपया अगर आपका होता है और दस लाख रुपए तक होता है तो आप बीस परसेंट टैक्स देना। और अगर आपका दस लाख रुपए से जो भी अबव रहेगा उसके ऊपर आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। इसके अंदर रिबेट वगैरह भी है तो मैं अभी उसकी चर्चा नहीं कर रहा। रिबेट तो गवर्नमेंट ने डाल रखा है, जब मर्जी हटा देंगे वो रिबेट को। ये इनकम जो कमाएगा उसके ऊपर टैक्स लिया जाएगा नॉर्मली। मैं senior citizen, super senior citizen नहीं, मैं नॉर्मल कह रहा हूं, गवर्नमेंट का ये था। अगर आपकी इनकम तीन लाख रुपए है तो ढाई लाख पर टैक्स नहीं देंगे, बाकी पचास हजार रुपए पे आपको पांच परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। और एटी सेवन ए का रिबेट अगर है तो मिल जाएगा, नहीं है तो नहीं मिलेगा, सिंपल सी बात है। यही कहानी थी। इस पे कुछ हमने प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी देखे थे। आपका 2020, 2020 के अंदर हालांकि बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारी समस्याएं आए, लाइफ जीने का स्टाइल बिल्कुल लोगों का चेंज हो गया था, लोगों को बहुत सारी चीज़ें, नई परेशानियों का सामना करना पड़ा था 2020 में जब आया था कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन का मतलब है 2019 में ये वायरस चाइना में आ चुका था दिसंबर मंथ में, लेकिन इतना ज़्यादा हम लोगों ने पहले सोचा कि इतना कभी होगा नहीं, पहले कभी देखा नहीं, तो अप्रैल मंथ तक इंडिया में भी कहीं ना कहीं केसेस आने लग गए और अप्रैल के मंथ में गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया था, अप्रैल से पहले ही गवर्नमेंट को पता लग गया था, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट ने पूरी तरीके से इंडिया को लॉकडाउन हालांकि अप्रैल में किया, और लॉकडाउन की स्थिति ये थी कि दो साल लगातार मान के चलो 20 भी और 21 भी हमने पूरा सरवाइव किया है। 20 के अंदर हमारा साल पूरा का पूरा निकल गया, कम से कम पाँच से छः महीने तक यही रहा, लॉकडाउन रहेगा, रिस्ट्रिक्शन रहेगा। लेकिन फिर अगेन जैसे ही अप्रैल मार्च आया 2021 का, फिर से बहुत बुरा हाल हो गया और अगेन गवर्नमेंट को लॉकडाउन लगाना पड़ गया। इन ड्यूरेशन में लॉकडाउन लगने का मतलब गवर्नमेंट ने कहा कि भैया हम लॉकडाउन तो लगा रहे हैं, लेकिन साथ के साथ हम टैक्स के ऊपर भी ऐसी प्लानिंग करेंगे ताकि लोगों को, क्योंकि लॉकडाउन में सभी की इनकम क्या हो चुकी थी, खत्म, सभी की ऑलमोस्ट इनकम जीरो हो चुकी थी, क्योंकि बंद है, कुछ हो नहीं रहा। हाँ, कुछ लोगों की हो सकती है कि उस टाइम पे इनकम हो भी रही थी। तो गवर्नमेंट को बजट देना था उसी ड्यूरेशन में। जब गवर्नमेंट को बजट देना था तो गवर्नमेंट जब कभी भी बजट लेके आती है तो हालांकि आप अभी पैसे नहीं कमा रहे हो, जब आप अर्निंग करोगे आपकी अर्निंग दस लाख रुपए होगी ना, तो दस लाख रुपए के ऊपर जब आप कम से कम दो ढाई लाख रुपए जब आप टैक्स पेड करोगे, मान लेते हैं दस लाख पे आपकी इनकम है तो बीस परसेंट एक लाख डेढ़ लाख रुपए मोटा मोटा अंदाजा ले लेते हैं, जब आप टैक्स पेड करोगे तो डेफिनेटली आपकी एक कुछ ना कुछ तो उम्मीद होगी गवर्नमेंट से, सर दस लाख रुपए साल के कमाते हैं जिसमें कि हम डेढ़ लाख रुपए तो सरकार को ही पेमेंट कर रहे हैं। तो आप क्या चाहोगे कि सरकार कुछ ऐसा प्लान लेके आए कि कम से कम डेढ़ लाख की जगह पे अगर आपको दे दिया जाए छूट, राहत दे दिया जाए कि आप दस लाख की इनकम पे पचास हजार ही टैक्स दें, तो आपके लिए बहुत बड़ी बात होगी ये, क्योंकि आप पहले डेढ़ लाख रुपए टैक्स दे रहे थे, अब कितना टैक्स दे रहे हो, पचास हजार। तो उन लोगों को बड़ी उम्मीद होती है गवर्नमेंट से, नंबर वन। नंबर टू, व्यापारी जितने भी होते हैं उनको भी बहुत सारे उम्मीद होती है कि उनके इनकम पे तीस परसेंट का टैक्स लगता है तो इनकम पे टैक्स कम किया जाए। ये सारे टैक्स रेट से बात कर रहा हूं, जो टैक्स दिया जाता है उनको बड़ी सारी उम्मीदें होती है इसके अंदर। अगर गवर्नमेंट ने बोला कि भैया जो पिछली बार टैक्स रेट हुआ करता था वो फिर से वही रहेगा, तो लोग क्या कहते हैं, ये खराब बजट है, अच्छा बजट नहीं आया, क्योंकि आपकी इनकम दस लाख है और आप सोच रहे थे कि दस लाख मैं डेढ़ लाख टैक्स दे रहा हूं, अगर एक लाख भी हो जाए ना इस बजट में तो बढ़िया हो जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट ने कहा no change in tax rate. आपके हिसाब से ये बजट कैसा होगा? सर बेकार बजट है ये तो, क्योंकि आपको फायदा नहीं मिला।
तो उस ड्यूरेशन में कोविड के अंदर गवर्नमेंट जो भी फैसले ले रहा था, जो भी फैसले लिए गए गवर्नमेंट के द्वारा, बहुत सोच समझ के और बहुत ही डर डर के लिया गया कि कहीं लोग इसके अपोज में ना आ जाए। तो ये टैक्स रेट चल रहा था, तो जब बजट आया तो लोगों को बड़ी सारी उम्मीद थी कि यार टैक्स रेट कम हो जाए, टैक्स रेट कम हो जाए, टैक्स टैक्स रेट कम हो जाए। तो कई बार हमारे इंडिया की पॉपुलेशन में अगर वोटिंग की हम बात करें तो वोटिंग वो ज़्यादातर लोग देते हैं जिनकी इनकम ढाई लाख या पाँच लाख रुपए तक ही है। दस लाख रुपए साल के कमाने वाले कम हैं लोग, और जिनकी और जो दस लाख रुपए से कम कमा रहे हैं वो सुनी सुनाई बातों पे विश्वास करते हैं ज़्यादा। अगर आप अर्निंग नहीं कर रहे, गवर्नमेंट ने कह दिया कि पाँच लाख रुपए तक कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा, तो सर आप बोलोगे आप कोई अर्निंग नहीं है तो गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा बजट दिया है, आप वोट उसी को दोगे। लेकिन उससे पूछिए जो पाँच लाख एक रुपए कमा रहा है, तो वो तो बोलेगा यार क्या बजट दिया तुमने, मेरा तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। मैं मेरी इनकम अगर छः लाख है तो तुमने पाँच लाख तक तो बोल दिया टैक्स नहीं होगा, लेकिन पाँच लाख से एक रुपये भी ज़्यादा होगा तो मैं टैक्सेबल स्लैब रेट में आ रहा हूँ, तो उसको कोई बेनिफिट नहीं मिला। तो गवर्नमेंट जब भी बजट लेके आती है तो इस तरीके का बजट लेके आती है आपके सामने, इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है कि लोगों में ऐसे स्प्रेड र्यूमर्स हो कि बहुत अच्छा काम हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल लॉकडाउन के ड्यूरेशन में भी गवर्नमेंट ने बोला था 20 लाख करोड़ रुपए हम बांटेंगे, सुना होगा न्यूज़, 19 से 20 लाख, सब सोच रहे थे भाई अब पैसे आएगा, पर गवर्नमेंट ने फिर बाद में धीरे धीरे एक मोटा अमाउंट ले लिया, फिर समझाया लोन ले लो, ये भी हम फ्री करेंगे, सब्सिडी देंगे, यहाँ रेट इंटरेस्ट कम कर देंगे, इस तरीके से कम करेंगे। अल्टीमेटली सभी लोगों को पैसे मिले हैं, ऐसे नहीं है कि नहीं मिले, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं मिला जितना गवर्नमेंट ने बढ़ा चढ़ा के बताया। उसी ड्यूरेशन में गवर्नमेंट ने सोचा यार लोगों के सामने हम टैक्स रेट को भी कम करके दिखा दें। पहले टैक्स रेट क्या था पाँच, पाँच से क्या था सीधा बीस, ये बहुत चुभता था लोगों को। पाँच के बाद सीधा क्या है हमारा बीस परसेंट, ये लोगों को लगता था यार पाँच के बाद तुम कम से कम साढ़े सात कर दो, पाँच के बाद दस कर दो, इस तरीके से करो। लेकिन सरकार ने बोला भैया पहले होगा पाँच और पाँच के बाद सीधा बीस और तीस फिर खत्म। फिर सरकार ने क्या करा, अब देखो यहाँ पे जो हमारी इनकम है ना, अगर मान लेते हैं कि मेरी सैलरी है, आप ध्यान से देखिएगा तभी आप मेरी बातों को समझ पाएंगे। मान लेते हैं मैं सैलरी इनकम आपको बताऊं निकाल के, सैलरी इनकम के केस में मेरी बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी मेरी एक लाख रुपए है या पाँच लाख रुपए मान लेते हैं। मेरी बेसिक सैलरी कितनी है पाँच लाख, प्लस डीए है मेरा दो लाख, और डीए के बाद डीए मेरा दो लाख। डीए के बाद अगर देखा जाए तो children education allowance, sir children education allowances कैसे निकालते हो आप? सौ रुपये माइनस करने के बाद, यानी अगर आपका पाँच सौ रुपये है, सौ रुपये माइनस करके आप कितना लिख देते हो? कुछ ऐसे ऐसे सेम एचआरए की बात करें, अगर एचआरए आपका पाँच लाख है, पाँच लाख में से कुछ अमाउंट आप माइनस कर देते हो, सपोज दो लाख माइनस किया तो आपने टैक्सेबल कितना किया? तीन लाख रुपए, और आप टैक्सेबल इनकम सात और तीन दस लाख चार हजार चार सौ रुपए आप बता दोगे। टैक्सेबल इनकम है सैलरी। इसके बाद भी ना टैक्सेबल इनकम जैसे आपका है ना taxable salary, taxable salary TS लिख दिया मैंने दस लाख चार सौ रुपए। क्या? अच्छा एक जीरो और है ना, चलो कोई नहीं, एक जीरो और ठीक है, दस लाख चार सौ। इसके बाद भी गवर्नमेंट ने बोला कि एटी सी से लेके एटी यू तक के आपको और डिडक्शन दिए जाएँगे। अगर आपने एल आई सी करवा रखा है, क्योंकि हर लोग एल आई सी करवाते हैं, तो मान लेते हैं पच्चीस हजार रुपये एल आई सी का दे रहे हो तो यहां से माइनस कर लो। इसके बाद गवर्नमेंट ने कहा सर अगर आप अपने मम्मी पापा के इलाज पे खर्चा कर रहे हो तो यानी मेडिकल, मेडिकल एटी डी के अंदर आता है, हालांकि हम बाद में चर्चा करेंगे, पचास हजार उसका माइनस कर लो। अगर आपने एजुकेशन के लिए लोन ले रखा है उसका माइनस कर लो, मान लेते हैं एक लाख रुपए। अगर आपने कोई घर लिया है लोन लेके तो उसका प्रिंसिपल पेमेंट करते हो उसको माइनस कर लो एटी सी के अंदर, मान लेते हैं एक लाख रुपए। मैं एक एग्जाम्पल लेता चल रहा हूं, ठीक है। अगर आपने अपने बच्चे को स्कूल में ट्यूशन फी पे के पी, ट्यूशन फी पेड कर रहे हो उसको माइनस कर सकते हो। आपका बैंक से कोई ब्याज आता है उसको माइनस कर सकते हो। तो सब कुछ माइनस कर कुरा के सपोज करो मेरी इनकम बनी छह लाख, सब कुछ माइनस करके वैसे एक्चुअल देखा जाए तो छह लाख नहीं बन रहा ये दो लाख तीन कितने बन रहे हैं एग्जैक्टली लिख देते हैं, सात लाख पचास थोड़ी होगा, माइनस कर दीजिए एग्जैक्ट। एसटीडी डिडक्शन के टैक्सेबल सैलरी रहेगा। एसटीडी पता नहीं, टीडीएस तो सुना था, एसटीडी क्या है देखते हैं। कितने? सात लाख पच्चीस हजार चार सौ, एक जीरो और आएगा तो आएगा ना? क्यों? दो चार आएगा, नहीं आएगा। सात लाख पच्चीस हजार चार सौ। अब मैं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूं, अभी आपको थोड़ा सा लगेगा सर क्या बता रहे हैं, अभी तक क्लियर ही नहीं हो पा रहा हमें। जी ये सैलरी आपका निकाला है और इसी प्रकार से आपका पहले टैक्सेबल इनकम ये आया करता था, टैक्सेबल इनकम आया करता था और इसके ऊपर आप टैक्स जमा कर देते थे। जो भी टैक्स जमा करते थे पता है कैसे, अप टू 250 आपका नील हो जाया करता था और नेक्स्ट 250 पे आपको 5% यानी बारह हजार पाँच सौ रुपये का टैक्स होता था। अप टू 250 नील था और इसके ऊपर ये टैक्स था। और नेक्स्ट जितने भी बच गए यानी 5 लाख का हिसाब हो गया तो कितने बच गए सर, दो लाख पच्चीस हजार चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट लग जाएगा। बताइए क्या आ रहा है ट्वेंटी परसेंट, दो लाख पच्चीस हजार चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट। मेरा कैलकुलेटर कहाँ गया, ये रहा। दो लाख पच्चीस चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट पैंतालीस, यानी आपकी टोटल टैक्सेबल हो गई यहाँ पे। ये नहीं है, इसको जोड़ा नहीं है मैंने, ध्यान रखिएगा, आप सभी को पता है ये मैंने करवाया हुआ है। ये आ गया प्लस चार परसेंट का सेस लगा के जो भी आता था चार परसेंट, जैसे कि तेईस सौ तीन रुपये, और आपने क्या करना है सरकार को five nine double eight three rupees जमा कर देने। यह है पहले की कहानी, लॉकडाउन लगने से पहले की कहानी, और अभी भी चल रहा है ये। गवर्नमेंट ने क्या करा, बजट लेके आए और बजट लेके आने के बाद बोला कि हम ऐसा कर रहे हैं कि आपका टैक्स रेट कम कर रहे हैं इस बार। सर टैक्स रेट क्या कम कर रहे हैं हम, गवर्नमेंट ने कहा टैक्स रेट में हम आपका और जो टैक्स रेट हम कम करेंगे ना कुछ शर्तों के साथ, कहा सर हम आपके लिए एक नया टैक्स रेट लेके आ रहे हैं। सर ये जो टैक्स रेट मैंने लिखा है ना, ये पता है कौन से वाला है, ओल्ड वाला। गवर्नमेंट ने कहा हम आपके लिए एक न्यू टैक्स रेट लेके आ रहे हैं जिसमें क्या होगा, अप टू 250 नील। आपको बोला गया अप टू 250 नील। बच्चे पूछ रहे हैं सर सेस क्या है, सेस पहले बताया था, हेल्थ एजुकेशन सेस लिया जाता है। प्रीवियस वीडियो को एक बार देखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा।
तो सर मैंने जैसे ही लिखा ना 250, तो आप कहेंगे सर इसमें बदलाव क्या और चेंज क्या। पहले भी 250 पे क्या था हमारा, नील था, और सर अब भी 250 पे क्या बता रहे हो आप, नील बता रहे हो, ठीक है ना। इसके बाद कहा देखो अब नेक्स्ट जो भी आपके रहेंगे, नेक्स्ट जो 250 रहेंगे आपके, उसके ऊपर हम आपसे टैक्स तो वसूलेंगे जी 5%। सर क्या बदलाव रहा पुराने नए में? कुछ भी बदलाव नहीं रहा। उसके बाद आपका बोला गया कि पांच नेक्स्ट जो 250 होंगे, नेक्स्ट 250 समझ रहे हो, ये ढाई से पांच है। अगर आप वैसे बोलोगे लिखने तो मैं लिख देता हूं, वैसे ही लिख देता हूं, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे नेक्स्ट 250 क्या है सर। गवर्नमेंट ने कहा ढाई लाख से, यानी ढाई लाख एक रुपए से लेके पांच लाख रुपए तक ये है, पांच लाख रुपए तक रहेगा। और सर पांच लाख से यानी एक रुपए से साढ़े सात लाख, ये नई बात अब आई निकल के। पहले था पांच से सीधा दस, देखिए पांच से सीधा क्या है, दस है। अब उन्होंने रखा कि पांच लाख से साढ़े सात लाख रुपए, यानी फिर से ढाई लाख का गैप दिया। अब उन्होंने परसेंटेज जो रखा यहां पे वो रखा टेन परसेंट। सर बात तो है, आप मुझे बताइए क्या लग रहा है कि पहले से कम टैक्स हुआ है? पहले अगर आपकी इनकम छह लाख होती तो पांच लाख के ऊपर आप बीस परसेंट देते, लेकिन अब आप दे रहे हो टेन परसेंट, कम तो सर हुआ है। इसके बाद उन्होंने करा एक और स्लैब लेके आए इसके साथ साढ़े सात लाख एक रुपए से दस लाख रुपए, यानी ढाई ढाई लाख रुपए का उन्होंने रखा। यहां पे हम आपसे लेंगे पंद्रह परसेंट। सर यहां पे भी आपको रिलैक्सेशन नजर आएगा। पहले पांच से दस जैसे ही होता था, पांच से दस जैसे ही होता था, सीधा आपको ट्वेंटी परसेंट देना पड़ रहा था। सर अब पांच से दस में कहीं दस परसेंट है और कहीं पंद्रह, बच तो रहा है आपका। और आपको बताया जाए कि आपके पैसे बच रहे हैं तो आपको लगेगा हाँ सर बच तो रहे हैं। अभी मैं सभी बच्चों का डाउट लूंगा, कुछ बच्चे कुछ डाउट पूछ रहे हैं तो लूंगा मैं डाउट। फर्स्ट ऑफ ऑल पूरा मैं कॉन्सेप्ट खत्म करा दूं सर। उसके बाद बोला इन्होंने कि दस लाख एक रुपए से लेके दस लाख एक रुपए, ढाई ढाई का लेके चल रहे थे वो, बारह लाख पचास हजार रुपए अगर आपकी इनकम होती है तो हम लेंगे बीस परसेंट। तो हम लेंगे आपसे, सर अब भी कम हुआ, पहले दस लाख से ऊपर चेक करते जाइएगा कंपेयर, पहले दस लाख से ऊपर कितने थे? तीस परसेंट। सीधा दस लाख से ऊपर कितने भी कमाओ सब पे तीस, गवर्नमेंट अभी बीस पे रुकी हुई है। फिर गवर्नमेंट ने कहा सर बारह लाख पचास हजार एक रुपए से लेके पंद्रह लाख, पंद्रह लाख तक हम कितना लेंगे? पच्चीस परसेंट लेंगे। यानी सर यहां भी फायदा, अभी तक तीस पे आए नहीं और इनकम हमारी बढ़ चुकी है। इसके बाद गवर्नमेंट ने कहा कि पंद्रह लाख एक रुपए, पंद्रह लाख एक रुपए से लेके पंद्रह लाख एक रुपए से लेके फिर से बढ़ा देते हैं, पंद्रह लाख पच्चीस था ना, अब पंद्रह लाख रुपए लास्ट स्लैब रेट इन्होंने रखा, पच्चीस परसेंट हो गया ना, पंद्रह लाख इन्होंने लाभ लास्ट स्लैब रेट रखा और पंद्रह लाख से जितना भी आगे जाएगा, या मैं सीधा अब अभी लिख देता हूं, अब अब जितना भी होगा अब उस पर हम तीस परसेंट लेंगे। जैसे ये बात बोली गई, लोगों के चेहरे पे मुस्कुरा मुस्कुराहट ऐसे आया। और पता है क्या होता है, जिस दिन बजट आता है ना उस दिन सबसे ज्यादा जो चेंजेस रहता है, सबसे ज्यादा जो बदलाव होता है ना शेयर मार्केट के अंदर, बड़ा उथल पुथल। जैसे गवर्नमेंट ने ये बोला तो बजट भाई अच्छा हो गया, ये तो अच्छा हो गया ना आपके हिसाब से, शेयर मार्केट एकदम ऊपर चली गई कि बजट इस बार अच्छा है, रेट क्या करा सरकार ने, कम कर दिया है। तो सब पब्लिक भी बोलने लगे हाँ भाई बजट। तो स्पीच पूरे दिन का चलता है, काफी टाइम, दो से तीन घंटे का स्पीच होता है उनका, हर फाइनेंस मिनिस्टर फैब में देते हैं। अभी जब फैब आएगा तब भी आप देखना। तो जैसे ये न्यूज आया ये, लेकिन सर ये चीजें जो दी ना उन्होंने, ये बातें जो बोली ना, एक सबसे ज्यादा जो मेरे को दुख होता है ना इससे, ये क्या है, स्टार। और स्टार का मतलब होता है कंडीशन। कहीं पे अगर स्टार लगा हुआ है ना तो उसका मतलब क्या होता है, जहां पे स्टार लगा हुआ है मतलब समझ लो कि आपके हिसाब की चीज नहीं है, जो आप समझ रहे हैं वो बिल्कुल भी नहीं है। तो गवर्नमेंट ने भी कंडीशन रखा कि भैया आपका स्लैब रेट ये है और एक स्लैब रेट ये है, इसे बोला गया ओल्ड स्लैब रेट, जिसे रिजिम भी बोलते हैं, तो ओल्ड रिजिम, और इसे बोला गया new रिजिम। बोला गया जिस एसएससी को, जिस लोग को लगता है कि ऐसे टैक्स देना है वो ऐसे दे दें, और जिस लोगों को लगता है ऐसे टैक्स देना है वो ऐसे दे दे। तो आप में से सब क्या चुनेगा भाई, यही वाला देंगे भाई हम तो। लेकिन सरकार ने बोला थोड़ा ध्यान से आप दे, देखिएगा, आपको जो भी डिडक्शन गिवन था 80C से लेके 80U तक कैंसिल, मतलब सर जो आप ये सब मेडिकल एलआईसी वलाईसी का माइनस कर रहे थे, हम माइनस करने नहीं देंगे। तो सर यहाँ पे तो मेरी इनकम 10 लाख थी, लेकिन मैं माइनस करके 7.25 पे आ गया था, तो टैक्स तो ऑटोमेटिक कम हो गया था मेरा। गवर्नमेंट ने कहा कि हम आपका रेट कम कर रहे हैं लेकिन माइनस करने नहीं देंगे, तो बात तो वहीं आ गई लगभग लगभग। फिर बोला नंबर दो, जॉब जो करते हैं वो ज्यादा खुश हो रहे थे, बोले थे भाई सैलरी वाले जितने भी आपके अलाउंसेस है, मैं बताऊँगा भी, वो सब कैंसिल। यानी एचआरए में जो आप 2 लाख माइनस करके यहाँ पे 3 लाख रुपए ले लेते हो ना, पूरे 5 पे टैक्स दोगे आप। जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस ले रहे हो ना, उस पे पूरे पे टैक्स दोगे। जो आप स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 लास्ट में, मैंने गलती हो गई मेरे से यहाँ पे, मैं 50,000 माइनस करना भूल गया, जो 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लेते हो ना, कुछ नहीं मिलेगा। जो एंटरटेनमेंट टैक्स ले रहे हो कुछ नहीं देंगे हम। यानी सिंपल आपकी सीधी साधी जो सैलरी मिला पूरे पे टैक्स लेंगे, कोई माइनस करने नहीं देंगे। तो कहानी तो सर घूम फिर के वहीं आ गई। यहाँ पे क्या करा उन्होंने कि माइनस करने को दिया तो टैक्स रेट ज्यादा है, तो माइनस करने को दिया तो इनकम कम आएगी, टैक्स रेट ज्यादा होगा तो लाइबिलिटी उतनी बन जाएगी। लेकिन यहाँ पे टैक्स रेट कम कर दिया लेकिन आपकी इनकम बढ़ा दिया उन्होंने, तो टैक्स रेट कम है, इनकम ज्यादा होगा तो भाई टैक्स लाइबिलिटी तो ज्यादा ही आएगी। तो गवर्नमेंट ने एक गेम खेला आप लोगों के साथ। अब बोला जिसको ये पसंद है ये करे, जिसको ये पसंद है ये। तो अभी कुछ लोग, मैं मानता हूँ 95% लोग इसी पे ही हैं, पर ये कौन नहीं करेगा जिसका कोई 80C से लेके 80U तक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। वो बोलेगा जब मेरा है ही नहीं तो मैं इसमें क्यों जाऊँगा। जो व्यक्ति सैलरी के अंदर एचआरए वेचआरए नहीं ले रहा तो बोलेगा भाई मेरा एचआरए वेचआरए है ही नहीं, मेरे को डिडक्शन वैसे भी सैलरी में नहीं मिल रहा था पहले, ना चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिल रहा है ना एचआरए मिल रहा है, कोई ऐसा अलाउंसेस मिल ही नहीं रहा, तो पहले भी नहीं मिल रहा था और अब भी नहीं मिल रहा, तो वो किस पे शिफ्ट हो जाएगा, new regime. सर ये ओल्ड रिजिम और new रिजिम जब आया, पहले आप लोगों को सिर्फ ये था ध्यान रखना था कि इसके हिसाब से टैक्स निकालना है। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों पे बर्डन क्या आया sir, old regime new regime. आपसे एग्जामिनर बोलता है new रिजिम के हिसाब से टैक्सेबल सैलरी निकालो, तो new रिजिम से हिसाब से निकालना है तो आपको ध्यान देना होगा कि 100 माइनस नहीं करना, आपको ध्यान देना होगा एचआरए पूरे लेंगे, आपको ध्यान देना होगा new रिजिम में डिडक्शन भी नहीं है। तो इन सारी बातों को स्टूडेंट को बड़ा प्रॉब्लम आ गया। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, या तो एक ये वाला रख लेते हैं आप या एक ये वाला रख लेते हैं। उन्होंने दोनों को अभी कंटिन्यू, अब कितने सालों तक कंटिन्यू रहेगा डिसकंटिन्यू रहेगा कुछ नहीं कहा जा सकता, वो बजट के ऊपर डिपेंड करता है। अभी सच्चाई ये है कि बहुत कम 4 से 5% लोगों ने ही इस टैक्स new रिजिम को ऑप्ट किया है, बाकी नहीं। लेकिन एग्जामिनर एक क्वेश्चन जरूर देगा new रिजिम वाला, और बाकी क्वेश्चन आपको ओल्ड रिजिम टेस्टिंग जरूर करेगा वो। जितने भी पेपर अभी तक आए हैं, चाहे लॉकडाउन के ड्यूरेशन में आए हो, सॉल्यूशन आप देखोगे लास्ट ईयर के, उसमें भी कुछ नो, और जितने भी नई बुक हैं, नई बुक देखोगे ना तो उसके अंदर सैलरी को क्लास क्लास में बच्चे पूछे थे, सर एचआरए के दो दो आंसर हैं, तो एक new रिज्म के हिसाब से है, एक ओल्ड रिज्म के लिए। जितनी हमने एचआरए का सीखा वन फिफ्थ और sorry actual receive, ten percent rent paid, या फिर हमने सीखा fifty percent, forty percent depend on city, जो रूल सीख रहे हैं इतनी दिनों से, वो सब ओल्ड रिज्म जो ऑप्ट करोगे तो, अगर आपने ओल्ड रिज्म नहीं आया new रिज्म है तो वो सब सीखना बेकार है, वो तो सिर्फ जोड़ना पड़ेगा फिर आपको। तो सर क्या क्या चीजें नहीं करी गई एक बार वो भी देख लीजिए। यहाँ पे मैंने कुछ नोट्स डाल दिए हैं टेन ईयर के अंदर भी। ये न्यू टैक्स रिजिम आया था, उसके अंदर क्या क्या बातें बोली कि माइनस करना अलाउड नहीं होगा, सिर्फ उन्हीं बातों को मैंने लिखा है। न्यू टैक्स रिजिम का रेट आपको पता चल गया, अभी सैलरी करेंगे तो पता चलेगा। इसका सेक्शन सबसे पहले कई बार एग्जामिनर इस सेक्शन को रेफरेंस में देगा, 115 BAC कैपिटल में, स्मॉल में नहीं लिखना, ये कैपिटल में है। इसमें new रिजिम कहा गया कि द फॉलोइंग एग्जेम्पशन डिडक्शन नहीं मिलेगा, ये सारी जो मिलता था ना ओल्ड में वो नहीं मिलेगा, वही बातें बता रहा हूं मैं। जो पहले भी मिलता था अब भी मिल रहा है, उसको जान के क्या फायदा। आपको तो मेन ये पता करना है सर नए टैक्स रेट में जाएंगे तो क्या नहीं मिलेगा। पहला पॉइंट बोला गया, ये स्पेशल इकोनॉमी, इसको रहने देते हैं, सैलरी से रिलेटेड नहीं है। आ, इसको जो कहता है कि अप टू पंद्रह सौ रुपए, इसको भी रहने देते हैं अभी। मेन अलाउंसेस जो मिलता था एमपी और एमएलए को एग्जेम्प्ट हो जाया करता था, new रिजिम लो नहीं होगा एग्जेम्प्ट, टैक्सेबल हो जाएगा। जो प्रोफेशनल टैक्स स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको मिला करता था पचास हजार रुपए का, अगर आपने new रिजिम लिया तो नहीं मिलेगा। जो प्रोफेशनल टैक्स आप पच्चीस सौ माइनस कर लिया करते थे, अगर आप new रिजिम के हिसाब से टैक्स देंगे तो ये भी माइनस नहीं होगा। आपका एग्जेम्पशन परकिजिट्स का था फिफ्टी रुपीज पर प्लेट, ये हम आगे देखेंगे। तो इस एग्जेम्पशन के अंदर भी कुछ कंडीशन रखा गया, हम इसको आगे देख लेंगे क्योंकि अभी समझ में नहीं आएगा ज्यादा। लीव ट्रेवल कंसेशन पहले मिला करता था एलटीसी, बाद में हम पढ़ेंगे हालांकि, इसका भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। पहले बोला जाता था लीव ट्रेवल कंसेशन आपको दिया जाता है घूमने फिरने के लिए, आपको साल में एक साल में ऑफिस की तरफ से ट्रिप मिलता था कि आप जाइए घूम के आइए भारत में कहीं भी, रेल से जाइए फ्लाइट से जाइए, तो आपको एम्प्लॉयर क्या करता था पचास हजार रुपये दे देता था और जाइए घूम के आइए। आप जाते थे उस पचास हजार को खर्च करते थे, that is not part of salary. लेकिन new रिजिम जब ऑप्ट करोगे तो वो आपके सैलरी का पार्ट है।
दूसरा special allowances other than exempted parting, जो जैसे ट्रेवलिंग अलाउंसेस था आपका, ट्रांसफर अलाउंसेस हो गया, कन्वेंस अलाउंसेस हो गया, ऑफिशियल पर्पस हो गया, सिर्फ जो ये वाला ट्रांसपोर्टेशन था ना हैंडीकैप, बोला उनको तो हम देंगे अभी भी डिडक्शन, और जो बिना हैंडीकैप है, जो नॉर्मल पर्सन है, उसको एनी काइंड ऑफ अलाउंसेस मिल जाए, चिल्ड्रन एजुकेशन मिल जाए, हॉस्टल एक्सपेंडिचर मिल जाए, जो सेक्शन 10 में डिफाइन है किसी भी तरीके का, आप पहले उसमें से कुछ कुछ अमाउंट जो माइनस किया करते थे, अब वो हम माइनस करने नहीं देंगे अगर आपने क्या ऑप्ट कर लिया हो, new regime. इसके बाद इंटरेस्ट ऑन लोन 80C का डिडक्शन था, ये भी मना, सॉरी 24B का डिडक्शन था, वो भी मना कर दिया इन्होंने। 24B में था, बोला interest on housing loan in case of two self occupied, तो पहले डेढ़ दो लाख रुपए जब हाउस प्रॉपर्टी करेंगे तो बोला वो भी। तो कुछ बातें ऐसे हैं जो कि सैलरी से हटके मैंने सारा लिख दिया ताकि आपको बाद में तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो मैं जिस पे क्रॉस लगा रहा हूं ना, तो इसका मतलब ये सैलरी का सर पार्ट ही नहीं है अभी, ये भी नहीं पार्ट है, तो इसके बारे में मैं ज्यादा चर्चा भी नहीं करूंगा। डिडक्शन 80C ये पार्ट है, उसके अंदर कुछ कुछ सेक्शंस हैं जिसमें काट दिए उन्होंने। कैपिटल एक्सपेंडिचर ये भी पार्ट नहीं है, ये भी पार्ट नहीं है, ये भी नहीं, एंटरटेनमेंट अलाउंस ये। तो देखिए जब आप सैलरी को निकालेंगे, अब जितने भी मैं सैलरी के क्वेश्चंस अभी मैं दूंगा, अभी एक क्वेश्चन भी मैं लिखूंगा, हम करेंगे उसको हम ओल्ड रिज्यूम के हिसाब से भी करेंगे और new रिज्यूम के हिसाब से, दोनों करके देखेंगे, फिर आपको अच्छे से पता चलेगा सर एक्चुअल पोजीशन क्या है। समझ में आई बात आपको? अब देखो कन्वेंस अलाउंसेस पहले भी फुल्ली टैक्सेबल था और new रिज्यूम में भी फुल्ली टैक्सेबल है, तो इसलिए मैंने यहां लिख दिया के other than exemption, other than इसको छोड़ के अगर कोई भी है तो वो पहले और अब भी रहेगा, ठीक है। तो मैं सिंपल सी बात करता हूं, एक क्वेश्चन हम ट्राई कर लेते हैं, मैं खुद ही एक क्वेश्चन लिख लेता हूं। हैंडीकैप ऑल डिडक्शन अलाउड है, बिल्कुल हैंडीकैप का ऑल डिडक्शन अलाउड है। जब तक मैं एक क्वेश्चन नहीं कर लेता बोर्ड पे, तब तक आपको ना तो क्लियरिटी होगा ना तो समझ में आएगा। तो एक क्वेश्चन मैं लिख भी रहा हूं साथ के साथ, ठीक है, और आप उसको ओल्ड वाले से तो करना स्टार्ट ही कर देना, इतने मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, फिर मैं साथ के साथ ओल्ड और new दोनों से करूंगा विद आपको टैक्स लाइबिलिटी के साथ, हम टैक्स लाइबिलिटी भी निकालेंगे, ठीक है ना। तो चलिए पहले तो ये जो new रिज्यूम है आप सभी की किताब में है, जिनके पास 10 ईयर है वहां पे मिल जाएगा, हर जगह पे अवेलेबल है इजीली। वहां पे पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ दिया गया है कि क्या क्या डिडक्शन मिलना है क्या नहीं मिलना है। हम जो new रिज्यूम को पढ़ रहे हैं, देखो मैंने पहले new रिज्यूम इसलिए नहीं बताया क्योंकि वहाँ मेरे लिए समझाना मुश्किल था। अभी new रिजिम जो बताया ओनली पर्पस ऑफ सैलरी, तो जैसे जैसे चैप्टर में new रिजिम का इंप्लीमेशन आएगा तो मैं वहाँ वहाँ बताऊँगा ताकि आपको पूरा new रिजिम समझ में आ पाए। अभी सिर्फ किसके पॉइंट से पढ़ रहे हैं हम? सैलरी। टैक्स रेट हमारा ये है, ठीक है। तो चलिए सर एक क्वेश्चन मैं लिख लेता हूँ पहले और आप इसको सॉल्व करिएगा। Example, mister X working in X Y Z limited with salary 50,000 per month and he receive following. Number 1, HRA 20,000 per month and rent paid 15,000 per month. He stay in Delhi. Number 2, children education allowance, children education allowance 500 per month for 3 children, for 3 children. 3, hostel expenditure allowance rupees 500 per month for each children, each child. 4, city compensatory allowances 2500 रुपए पर मंथ, 2500 पर मंथ। 5, 2500 per month. Uniform allowances या medical allowances, medical allowances 1500 per month. Six, six uniform allowance दस हजार, out of which 3000 expense. Seven, he he invest in LIC rupees 1 lakh for deduction, for deduction, for deduction under section 80C, for deduction under section 80C। लीजिए क्वेश्चन बड़ा छोटा सा बनाया मैंने, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस मुझे एक टेस्टिंग आपको करके दिखाना है सर के चक्कर क्या है ये ओल्ड रिजिम नो रिजिम। ये हमारा क्वेश्चन है। इस ओल्ड रिजिम और new रिजिम की वजह से मैं समझता हूँ सिर्फ परेशानी स्टूडेंट को ज़्यादा हो गई है। चलिए मैं यहाँ पे ओल्ड रिजिम के लिए निकालूँगा, यहाँ पे new रिजिम के लिए निकालूँगा, और निकाल रहा हूँ मैं taxable salary for mister X. हाँ एक बात और, मैंने क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट नहीं लिखा, मैं ओरली बोल देता हूँ, स्पेस नहीं है। हमें टैक्सेबल सैलरी और टैक्स लाइबिलिटी दोनों निकाल के दिखाएँगे इसमें, और टैक्सेबल सैलरी और टैक्स लाइबिलिटी दोनों दिखाएँगे और दोनों से करके दिखाएँगे, ओल्ड रिजिम से भी और new रिजिम से भी, ठीक है ना, दोनों से हम करने वाले हैं। चलिए अब सबसे पहले बेसिक सैलरी देखते जाइएगा आप, समझते जाइएगा, मैं कर रहा हूँ अभी आपके लिए पर्टिकुलर।
न्यू टैक्स रेट में कंडीशन अभी समझ में आ जाएगा जिन बच्चों को नहीं आया, बस मुझे थोड़ा सा ना बेसिक बेसिक सैलरी सर पचास हजार महीने का है, बारह महीने तक काम होगा, तो चाहे न्यू रिज्म हो चाहे ओल्ड रिज्म हो, सैलरी रहेगा छह लाख रुपए। समझिएगा, नोटिंग देखिए बाद में, पहले समझ लो आप। तो रहेगा कितने, छह लाख रुपए। इसके बाद सेकंड पॉइंट है हमारा डीए, इसको मिल रहा है क्या? नहीं, मैं लिख देता हूं डीए ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक, और ये रिटायरमेंट बेनिफिट का है। सर यहाँ डीए भी आ गया, डीए कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक, यानी आपका छह लाख का ट्वेंटी परसेंट एक लाख, और ये सारा रिटायरमेंट बेनिफिट है, ठीक है। इसके बाद एचआरए मैंने बोला, सर एचआरए की बात करें तो एचआरए मिलता है आपको बीस हजार महीने की, और बीस हजार रुपये महीने की तो साल की हो गई दो लाख चालीस हजार। अगर आप जाते हैं न्यू रिजिम में तो बोला गया किसी भी अलाउंस का हम आपको डिडक्शन नहीं देंगे जो स्पेशल अलाउंसेस है, तो एचआरए का कोई डिडक्शन, और अगर ओल्ड में रहते हैं तो आपको दस तेरह ए के अंडर एग्जेम्पशन मिलता है। और एग्जेम्पशन कैसे दिया जाता है, जो लास्ट क्लासेस में सीखा था, तीन पॉइंट। नए रिजिम में जाओगे तो सर कुछ नहीं है जी, आप दो चालीस यहां लिख दीजिए, आप ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करना। लेकिन वही आप रहते हो सर ओल्ड रिजिम में, तो यहां मैं एक एचआरए की कैलकुलेशन करूंगा। एक्चुअल रिसीव आपका था, एक्चुअल रिसीव बीस हजार यानी टू फोर्टी, टू फोर्टी हो गया ना, बीस हजार रुपए पर मंथ है, टू फोर्टी। रेंट पेड कर रहे हैं पंद्रह हजार, तो सर रेंट पेड और क्या करते थे, minus ten percent S R B salary retirement benefit. तो रेंट पेड हो गया, आपने बताया एक अस्सी माइनस, अब सैलरी निकालना पड़ेगा। सैलरी सर था छह लाख रुपए, और इस छह लाख में से डीए ऐड करेंगे तो मैंने बताया सर डीए जितने भी दे रखे हैं वो सारा इसी का है, तो एक बीस, मतलब सात लाख बीस हजार का दस परसेंट लेंगे, कितने आ गए, बहत्तर हजार। तो सर ये क्या निकल के आया, नहीं एक लाख आठ हजार। अगला कहता है दिल्ली में रह रहा है तो फिफ्टी परसेंट ले ले हम, सेवन ट्वेंटी का तो जो बनता है हमारा तीन लाख कितने? साठ हजार। इन तीनों में से जो लोअर रहेगा ना उसका मिल जाएगा आपको एग्जेम्पशन। इन तीनों में से जो लोअर रहेगा एग्जेम्पशन, यही सीखा है सर हमने, बिल्कुल। इन तीनों में से एक लाख आठ हजार है तो एक लाख आठ हजार मैं माइनस कर दूंगा, और अब जो ओल्ड वाले में जो टैक्सेबल करते हैं माइनस करेंगे इसमें से, तो सर दो चालीस एक बत्तीस। पहले तो ये पॉइंट समझ लीजिए आप। सर नए वालों ने क्या बोला, आपका टैक्स रेट कम कर रहे हैं लेकिन जो डिडक्शन थे सब खत्म कर रहे हैं। लेकिन पुराने वालों ने बोला भैया टैक्स रेट तो ज्यादा है लेकिन डिडक्शन आपका बरकरार रहेगा। तो एचआरए का डिडक्शन मिल गया है। डिडक्शन मिलने का मतलब जितना मिला था वो सब पे टैक्स नहीं लगाया, कुछ माइनस करके एग्जेम्पशन मिल गया है। बेसिकली डिडक्शन गलत वर्ड है, एग्जेम्पशन मिल गया है। एग्जेम्पशन और डिडक्शन में क्या फर्क है बाद में देख लेंगे। और सर एचआरए नए रिज्यूम में क्या हुआ, fully taxable. Sir point number one हमने डन कर लिया, अब आ जाते हैं पॉइंट नंबर टू पे। पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस पांच सौ रुपए फॉर थ्री चिल्ड्रन, यानी सर चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस तो पांच सौ रुपए गुणा में बारह, छह हजार तीनों के लिए, ईच चिल्ड्रन नहीं बोला, माइनस में तीन चिल्ड्रन के लिए है, तो सौ मल्टीप्लाई दो इंटू में बारह, यानी सर सेक्शन टेन कहता है चौबीस सौ माइनस करिए और आपका टैक्सेबल जो हो जाएगा कितने होंगे, छब्बीस सौ, छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड। लेकिन new रिज्यूम कहता है ऐसा कुछ नहीं है आपके लिए, कितना टैक्सेबल करो, छह हजार। मेरे हिसाब से मैंने पांच सौ बोला ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले देखिए कोई डाउट यहां तक, किसी को डाउट समझ में आ रहा है? आपको ओल्ड और न्यू कंपेयर करके चलना है कि नए में क्या हमें ध्यान रखना है, आपको सारी बातों को, प्रोविजन को याद रखना है। तीसरे पॉइंट पे कहता है हॉस्टल एक्सपेंडिचर पांच सौ रुपए ईच चाइल्ड के लिए दिया गया। अब कितने चाइल्ड है आपको पता है, ये तीन है, तो हॉस्टल, हॉस्टल कितने हो गए हमारे, पांच सौ मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई ट्वेल्व, तो सर आपने कहा ये अठारह हजार हो गया, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख लिया, कितने हो गए सर अठारह हजार, माइनस एग्जेम्प्ट कहा गया तीन सौ रुपए हम एग्जेम्प्ट कर देंगे, इंटू में बारह इंटू में दो, बहत्तर सौ रुपए एग्जेम्प्ट तो बच जाएंगे दस हजार आठ सौ ओल्ड में। नए वाले में बोला भैया ऐसा कुछ माइनस करने नहीं देंगे हम आपको, अठारह का अठारह रहेगा। समझ पा रहे हैं आप? पता चल रहा है ना डिफरेंस? क्योंकि एक बार आपको डिफरेंस पता चल गया तो मेरे लिए आसान हो जाएगा, मैं फटाफट आगे बोलूंगा तो आपको याद रहेगा बस। सर इसके बाद हमारा CCA, city compensatory allowances, CCA, sir इसमें तो पहले कोई एग्जेम्पशन था ही नहीं, इंटू में बारह, तो पहले सर कोई एग्जेम्पशन नहीं था, तो अब कौन सा देंगे ये? अब भी कोई एग्जेम्पशन नहीं रहेगा। CCA city compensatory allowances fully taxable allowances का पार्ट था, तो ओल्ड में भी पूरा टैक्स लेते थे और नए में तो सब बोल ही रहे हैं सब पे टैक्स दो भाई। इसके बाद मेडिकल पंद्रह सौ रुपए, मेडिकल कितने हो गए पंद्रह सौ इंटू में बारह। सर पहले भी नहीं था इसमें एग्जेम्पशन, पुराने टाइम पे हुआ करता था जो खत्म हो गया, अब भी नहीं दिया हमने। Uniform allowances, sir uniform allowances is not special allowances, uniform allowances generally official allowances है हमारा, और जितना रिसीव करोगे, जितना पैसे बचा लोगे पॉकेट के अंदर, वो टैक्सेबल ही होगा, चाहे ओल्ड रिजीम हो new, यहां पे कोई ऐसा चेंज नहीं है। तो यहां पे रखा गया यूनिफॉर्म अलाउंसेस में सर आपको टोटल ना यूनिफॉर्म अलाउंसेस मैंने बताया दस में से आपने खर्च कर दिए तीन, तो दस माइनस में तीन, तो यहां भी सात हजार आ जाएगा। कुछ बच्चे के माइंड में क्वेश्चन हो सकता है, मैं दोबारा बोल देता हूं, यूनिफॉर्म अलाउंसेस ऑफिस के ऊपर खर्चा कर रहे हैं सर, तो ये ऐसा अलाउंसेस था जो कि पहले भी एग्जेम्प्ट नहीं था, अगर आप सारा बचा लेंगे तो टैक्सेबल ही है, तो एक तरीके से फुल्ली टैक्सेबल है ना, पहले भी तो बचा रहे हो तो, तो अब भी फुल्ली टैक्सेबल है जितना बचा रहे हो, तो इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ। सर यहां पे एक और इन्वेस्टमेंट डाल देते हैं, इसने अपने फादर का ट्रीटमेंट करवाया है, अपने फादर का जहां पे पचास हजार रुपए का खर्चा किया है इसने, ठीक है, एक लिख दिया मैंने जनरली। सर और कुछ तो है नहीं, टोटल करते हैं, टोटल करते हैं छह लाख, इसका नाइन लाख, इसका थोड़ा कलर चेंज कर ले यार। आपने बताया ग्रॉस टोटल नौ लाख इक्कीस हजार, सर दूसरे का क्या सेम ही आएगा?
दस लाख उनतालीस हजार, ठीक है, दस लाख उनतालीस हजार। अभी ये तो डिडक्शन का पार्ट है, मैं बता देता हूं, ये एटीडी का पार्ट है, वैसे हालांकि कराए नहीं, लेकिन मैं तो सिर्फ फर्क दिखाना चाहता हूं। ये सर एटीडी में डिडक्शन मिल जाएगा, सिर्फ मैं समझाना चाह रहा हूं आपको, ठीक है ना। का नहीं देंगे तो मैं बस बताना चाह रहा हूं आपको, सबको विजुअल है प्रॉपर। अब माइनस क्या करेंगे सर, माइनस स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार रुपए। नए वाला बोलता है ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम, सिर्फ आपको हमने बता दिया टैक्स रेट कम हो गया है, उसके बाद की कहानी तो स्टार से समझ जाओ आप। Eight seven one four double zero, दस, यानी new रिजिम के हिसाब से आपका टैक्सेबल सैलरी दस लाख उनतालीस हजार है, ten lakh thirty nine thousand rupees, और ओल्ड रिजिम के हिसाब से eight lakh seventy one thousand four. तो समझ पा रहे होंगे कि new रिजिम जब लाया तो उन्होंने इनकम हमारा क्या करा, इंक्रीज, लेकिन टैक्स रेट डिक्रीज करा, तो कहीं ना कहीं वहीं पर लेके हमें आ गए वो। अभी तो आगे लाइबिलिटी निकालेंगे तो देखेंगे ये क्या निकला हमारा टैक्सेबल सैलरी। अब निकालेंगे टैक्सेबल इनकम, अगले पेज पे चलते हैं। सर टैक्सेबल इनकम, अभी किसी का भी डाउट नहीं ले रहा मैं, स्क्रीन पे देख ही नहीं रहा अभी, तो किसी का भी मैं देख ही नहीं रहा स्क्रीन पे, ताकि मैं एक बार पहले सारे कॉन्सेप्ट करा दूं आपके। मुझे पता है कुछ बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, फिर मैं एक साथ ही ले लूंगा। सर दोनों के हिसाब से, ठीक है, ये ओल्ड के हिसाब से, ये new के हिसाब से। Sir taxable salary from income from, पहला हेड इनकम फ्रॉम सैलरी, इसके ऊपर पता क्या लिखेंगे, computation of taxable income सर एक होता है टैक्सेबल सैलरी, तो सिर्फ एक हेड से पूछ रहा है, यहां पे टैक्सेबल इनकम मतलब सारे हेड से पूछ रहा है। समझ में आया दोनों में फर्क? टैक्सेबल इनकम का मतलब सारे हेड से और टैक्सेबल सैलरी का मतलब सिर्फ एक हेड से, बाकी के हेड यहां पे है ही नहीं, तो हमारा यही हो जाना है। तो eight seventy one four hundred, eight seventy one four hundred, और सर यहां दूसरे पे ten thirty nine, ten thirty nine. अब तो कुछ है नहीं सर जोड़ने के लिए, तो यही आ गया सर हमारा gross total income. Taxable income नहीं आया, अभी आएगा ग्रॉस टोटल इनकम। अगर आपको याद हो ना पहली क्लास, तो पहले दूसरी क्लास के अंदर मैंने बताया था आपको कैसे निकालते हैं पांचों हेड। यहाँ पे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आ जाता, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन आ जाता, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स आ जाता, इनकम फ्रॉम पीजीबीपी, क्योंकि एक्स का ऐसा कोई इनकम है ही नहीं तो सब जीरो, तो इसलिए मैंने इसे ले लिया। ठीक है, अब यहां पे यही टोटल आ जाना है सर eight seven one four double zero. पहली क्लास के अंदर ये सारी बातें थोड़ी थोड़ी बताई हुई है मैंने। माइनस कर देंगे डिडक्शन। सर डिडक्शन जो होता है ना, ये ना चैप्टर सिक्स भी है, कई बार बोल देते हैं चैप्टर सिक्स ए के अंदर गिवन है, तो हम सेक्शन पे अभी ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे। एक बार चैप्टर खत्म हो फिर रिवीजन में हम चार्ट में जब करेंगे तो सारे सेक्शन को भी रिवाइज करेंगे। सर एटीसी के अंदर डिडक्शन क्वेश्चन में मैंने लिखा है स्पेशली, अभी आपको पता नहीं सर एटीसी में क्या डिडक्शन होता है, बस इतना समझिए कि डिडक्शन का मतलब जीटीएस ग्रॉस टोटल इनकम में, जीटीएस कह रहा हूं, ग्रॉस टोटल इनकम में से माइनस करने को डिडक्शन बोलते हैं। तो मैंने क्वेश्चन में खुद बोल दिया सर इसका डिडक्शन एटीसी में मिलेगा, तो मिलेगा मतलब आपका डिडक्शन कितने रुपए का खर्चा था उसका, इन्वेस्ट किया था एक लाख रुपए, तो मैं उसे एक लाख रुपए का डिडक्शन दूंगा। लेकिन new रिजिम बोलता है नहीं नहीं, हम ऐसा कोई डिडक्शन नहीं देंगे आपको, यानी सैलरी के अंदर तो बातें बोली, उसके बाद भी फिर उसने क्या करा, अपने फादर के ट्रीटमेंट पे खर्चा किया, तो एटीडी के हिसाब से डिडक्शन मिलता है। मैंने स्पेशली लिख दिया, अभी तो आपको दिमाग ही नहीं लगाना सर एटीडी क्या, नहीं सोचना आपको। कितना खर्चा किया पचास, तो पचास पूरे डिडक्शन मिल जाएंगे इसे, तो कितने मिल गए इसको। और new रिजिम बोलते हैं नहीं फादर हो चाहे कोई भी हो, हम तो नहीं देंगे माइनस करने। अब आएगा टैक्सेबल सैलरी।
सरकार की चालाकियों को समझो, टैक्सेबल इनकम सॉरी, यहां पे आपकी इनकम बन जाएगी माइनस सात लाख इक्कीस चार सौ और यहां पे इनकम अब निकालना होगा आपको टैक्स। तो दोनों को कंपेयर भी कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि हमेशा ओल्ड रिजिम से कम टैक्स आएगा और ऐसा भी नहीं कह रहा कि new रिजिम में हमेशा टैक्स ज्यादा आएगा, कुछ भी हो सकता है। बस आप सोचो कि बेनिफिट जो है हमारे बहुत सारे छीन लिए गए टैक्स रेट नाम कम करने, टैक्स का रेट कम करने के नाम पे हमारे सारे बेनिफिट छीन लिए। सैलरी में इतने डिडक्शन थे सब छीन लिए उन्होंने, एटीसी से लेके एटीयू तक के डिडक्शन थे वो भी छीन लिए हमसे उन्होंने, दिया कुछ भी नहीं, बस इनकम बढ़ा दिया उन्होंने। अब चलिए टैक्स कैलकुलेशन कर लेते हैं अगले पेज पे। टैक्सेबल इनकम है ना, तो दोनों के लिए नेक्स्ट पेज पे सेपरेट कर लेता हूं मैं। तो सर ये चीजें ना, अब आपकी इनकम है नहीं, आप बोलोगे टैक्स रेट कम हो गया, बोलोगे और डिस्कस भी करोगे सरकार ने इस बार टैक्स रेट कम कर दिया है, पहले 20 था अब हो गया 10। लेकिन जो टैक्स पेमेंट करता है ना, सच्चाई उनको पता चलता है कि सरकार ने कितना बड़ा धोखा कर दिया उनके साथ। चलिए सर, ये ओल्ड वाला है और ये new वाला है, यानी रेट ओल्ड रेट के हिसाब से निकालूंगा new, यहां पे निकलेगा टैक्सेबल लाइबिलिटी, ठीक है सर। ओल्ड वाले के हिसाब से new वाले के हिसाब से सबसे पहले मैं यहां पे लिख देता हूं फ्रंट में सर, ओल्ड वाले के हिसाब से मेरी इनकम जो बन रही है सात इक्कीस चार सौ है, यानी यहां पे जो मैं निकालने वाला हूं वो सात इक्कीस चार सौ पे टैक्स, और नए वाले में दस लाख उनतालीस हजार। नए वाले में नए रेट को अप्लाई करेंगे, पुराने वाले में पुराना। चलिए सर व्हाइट से करते हैं। अप टू 250, चाहे नया हो या पुराना हो, निल। इसके बाद नेक्स्ट 250, चाहे नया हो चाहे पुराना हो, 5% दोनों में। तो यहां पे सर 12,500 बनता है और यहां भी 12,500। अब यहां पे बचे सर पता है कितने, सिर्फ 2,14,000। तो मैं अब यहां हाईलाइट कर देता हूं, ये मैं कर रहा हूं ओल्ड के लिए, नेक्स्ट दो लाख चौदह हजार, क्या पांच ही गए ना, तो दो इक्कीस चार सौ, ओके दो इक्कीस चार सौ, ये ओल्ड वाले के लिए कर रहा हूं। कितने परसेंट सर? सीधा बीस, सीधा बीस, तो दो इक्कीस चार सौ पे सीधा सर बीस, चौवालीस दो सौ, नहीं नहीं अभी रुक जाइए, अभी रुक जाइए, करेंगे ना, पहले निकाल लें। और एक चीज याद रखिएगा, eighty seven A, eighty seven A sir क्या है? रिबेट। एटी सेवन ए का रिबेट दोनों के लिए है, पुराने वाले के लिए भी है, ऐसा मत समझना वो भी छीन लिया, कुछ तो रहने दिया हमारे पास। अब यहां पे निकालते हैं एक बार, चलिए सर न्यू के हिसाब से। न्यू तो क्या कहता है, नेक्स्ट 250, फिर से नेक्स्ट 250 पे लेंगे 10%, मतलब अभी खत्म नहीं हुआ, अभी साढ़े सात का हिसाब ही हुआ है, ढाई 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 साढ़े सात। नए वाले में तो इनकम 10 लाख से ऊपर है सर, तो अभी और आगे चलेंगे। फिर न्यू नेक्स्ट, क्योंकि पुराने वाले में इनकम खत्म, नेक्स्ट 250 कितने परसेंट? पंद्रह, सैंतीस हजार पांच सौ, अभी खत्म नहीं हुआ, अभी है बैलेंस 39। मैं रेट भी लिख देता हूं सर, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर पता नहीं कहां कहां से निकाले जा रहे हैं, तो ये तो जीरो है, ये एट द रेट 5% और ये वाला एट द रेट सीधा 20% लगा है, और यहां लेकिन एट द रेट 10% था, और यहां एट द रेट 15% और यहां एट द रेट 20%, 39,000 इंटू 20%, 70। सर अब निकालते हैं टोटल, बारह पांच सौ फिफ्टी सिक्स सेवन एटी, बारह पांच सौ पच्चीस हजार सैंतीस पांच सौ एटी टू। देखा टैक्स रेट कम हो गया हमारा, सरकार ने कैसे आपके जेब से पैसे निकाले, टैक्स रेट कम हुआ, आपको तो रेट कम दिख रहा था, लेकिन आपकी टैक्स लाइबिलिटी अभी यहां नहीं रुकी, अभी सेस भी लगाएंगे प्लस 4%। बच्चा पूछ रहा था सर 4% क्या है? हेल्थ, कोरोना की वैक्सीन फ्री मिली, कहां से? यहीं से। एजुकेशन, आप पढ़ाई में पढ़ रहे हो, केजरीवाल बोल रहे हैं हम ये पढ़ा रहे हैं वो पढ़ा रहे हैं, लेकिन वहां से पैसा नहीं आ रहा, पैसा यहां से आ रहा है एजुकेशन का, ठीक है ना। वो बोल रहे हैं हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन पैसा सेंटर से ही जा रहा है। Education cess sir, health education cess दोनों केस में 4% ही, इसमें कोई बदलाव नहीं है।
टू सर अब टैक्स लाइबिलिटी आएगा। ये सही से निकाला ना, किसी ने ज्यादा कम तो नहीं निकाला, सही है पक्का ना? मेरे को लग नहीं रहा है ये अस्सी हजार, सैंतीस दो पचास साठ हो भी सकता है। अब देखिए मेरा पर्पस था, मेरा पर्पस था क्या, मेरा पर्पस था आपको समझाना कि new रिजिम ओल्ड रिजिम क्या चीज है। मेरा पर्पस ये नहीं है कि आप उसमें परेशान हो जाओ कि सरकार ने हमारे साथ क्या कर दिया, आपकी इनकम भी नहीं है तब भी आप परेशान हो सकते हैं कुछ बच्चे कि हमारे साथ तो बुरा हो गया है, तो आपको कुछ नहीं सोचना। तो सिंपल सी बात है सर, जब हमें सैलरी निकालना होगा और एग्जामिनर बोलेगा ये था डिडक्शन, सर सैलरी चैप्टर के बेसिस पे एमएलए वाला अलाउंसेस एग्जेम्प्ट नहीं होगा, स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं मिलेगा, प्रोफेशनल टैक्स नहीं मिलेगा, और एग्जेम्पशन आपका परकिजेट्स के भी कुछ कैंसिल किए गए, लीव ट्रेवल कंसेशन नहीं मिलेगा, एचआरए नहीं मिलेगा, स्पेशल अलाउंसेस का डिडक्शन नहीं मिलेगा, एंटरटेनमेंट अलाउंसेस का नहीं मिलेगा। सिर्फ ये थे सैलरी। मैं सैलरी वाले पॉइंट हाईलाइट कर देता हूं जिसके ऊपर फोकस करना है आपने। सर एक है हमारा, बाकी मैंने इसको ना लाइन से जो नए टेन ईयर मैंने अपडेट्स किया है, फिर से अभी अपडेट किया है मैंने, शायद कल परसों प्रिंट होने जाएंगे, तो ये लाइन से मैंने कर दिया उसको। नहीं कुछ ज्यादा अपडेट नहीं किया, ये कुछ टेबल वगैरह मैं चार्ट वगैरह आपको तो कराऊंगा ही, आपका क्या दिक्कत है। देखो income tax के अंदर क्या रहता है कि अभी एक बार और मैं बनाऊंगा फिर अपडेट हो जाएगा, तो ज्यादा अपडेट नहीं होता। सर अपडेट का मतलब क्या है सर? सिंपल सिंपल छोटे छोटे पॉइंट मैं कोशिश करता हूं कि आसानी से चार्ट के फॉर्म में आप लोगों के पास दे दिया जाए। जिस पे मैंने हाईलाइट किए हैं ये पॉइंट सैलरी से रिलेटेड है, बाकी पॉइंट अदर चैप्टर से रिलेटेड है, तो आपको ध्यान नहीं देना उस पर।
सर इसके बाद पहले बताइए यहाँ तक, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ तक सारा मैंने एक क्वेश्चन किया, क्वेश्चन को दो फॉर्मेट में डिवाइड कर दिया, ओल्ड रिजिम और, समझ में आया सर ओल्ड रिजिम में क्या था और new रिजिम में क्या था, उसके हिसाब से सरकार ने जो टैक्स रेट है क्या डिडक्शन दिया, और फिर हमारा लास्ट में लाइबिलिटी कंपेयर किया। तो हमने देखा सर कि new रिजिम ऑप्ट करने में हमारा नुकसान है तब अगर हमारे पास डिडक्शन हो। मान लो मैं एलआईसी में पैसे नहीं डालता, मैं एटीडी का डिडक्शन ही क्लेम नहीं करता, मैं एचआरए का ही मैं नहीं लेता, तो भैया जब मैं ये सारे काम नहीं करता तो यहाँ पे ये वाले पॉइंट भी माइनस नहीं होते, तो ऑब्वियस है ये इनकम भी बढ़ के आता। जब दोनों ही इनकम समान आगे बढ़ के तब तो मैं new रिजिम पे ही जाऊँगा, क्योंकि जब दोनों इनकम सेम है, एक जगह रेट कम है तो मैं new रिजिम पे चला जाऊँगा, लेकिन दोनों जगह में देखा जाए तो एक इनकम हमारी कम आ रही है और एक इनकम ज्यादा आ रही है, तो चेक करना पड़ेगा कि new रिजिम होगा ओल्ड रिजिम। ऑनर्स के अंदर एक टैक्स प्लानिंग के नाम से भी सब्जेक्ट है, पर्सनल टैक्स प्लानिंग या कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग, ठीक है, उसके अंदर यह पूछा जाएगा बताइए, दोनों क्वेश्चन दे दिया ओल्ड रिजिम, तो आप कमेंट में करिए कि जो एसएससी है, टैक्स पेयर है, उसको कौन सा रिजिम ऑप्ट करना पड़ेगा। अब ये जो बताया ये पूरा सॉल्व करना है और उसी के हिसाब से आपको बताना है सर यहाँ पे ओल्ड रिजिम ऑप्ट करेगा क्योंकि यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी क्या है, कम है कंपेयर टू new रिजिम। तो ये बस लास्ट में कमेंट, ये आंसर है आपका जिसका टैक्स प्लानिंग होगा, जिसका भी एग्जाम्पल क्वेश्चन, क्वेश्चन आएगा पूरा सैलरी का, कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग है या टैक्स प्लानिंग है, पर्सनल टैक्स प्लानिंग, हाँ, और प्रोग्राम के अंदर वो है मेरे ख्याल सेमेस्टर नंबर चार में या पाँच, चार में। तो पीटीपी के भी मैंने कर, का, अभी टैक्स टेन ईयर आपको मार्केट में नहीं मिलेंगे क्योंकि काफ़ी सारे अमेंडमेंट है, अगर टाइम मिला तो अगर वो मैंने लिख दिया सारा अरेंज कर दिया तो तो आ पाएगा, नहीं तो आपको जो कॉलेज में है वही। लेकिन हाँ इस बात का ध्यान रखिएगा, जिनके पास income tax है वो पर्सनल टैक्स प्लानिंग गिफ्ट है उनके लिए, फ्री का सब्जेक्ट। क्वेश्चन पूरा यही, बस बोलेंगे कमेंट करिए कि एसएससी को क्या ऑप्ट करना है। आपने एक जगह सैलरी करा, दो पेपर में काम बन गया, वहाँ भी सैलरी पंद्रह का फिक्स आना है, यहाँ भी सैलरी पंद्रह का फिक्स आना है, ठीक है ना। तो वो चीजें हैं। और जो बीकॉम प्रोग्राम वाले बच्चे अगर इसको रिटेन कर पाए तीसरे सेमेस्टर में तो चौथे में वो पीटीपी ले लेते हैं, जिससे काम क्या हो जाता है उनका आसान हो जाता है। तो चलिए फटाफट नोट करिए। अब एक बार डाउट सेशन, डाउट ले लेते हैं फटाफट।